नमस्कार, आप सभी को दीपावली की बहुत सारी शुभकामनाएं। साथों साथ विक्रम संवत 2080 जिसकी आज ही के दिन से शुरुआत हो रही है, उसको भी ढेर सारी शुभकामनाएं। इस नया साल आपके लिए नई जोश, नई उमंगों के साथ आए और आप जीवन के अंदर सुख समृद्धि प्राप्त करें, ऐसी हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। आज 14 नवंबर भी है और 14 नवंबर हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है। हमने एक सीरीज़ की शुरुआत की थी। ये सीरीज़ के अंदर हम इंडिया की इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ की, इनकी बायोग्राफी, इनके जीवन के साथ जुड़ी हुई बातें, इनकी इंडियन नेशनल मूवमेंट के अंदर कंट्रीब्यूशन क्या था, इसके ऊपर चर्चा कर रहे हैं। इस कंटिन्यूएशन की सीरीज़ के अंदर हमने गांधी जयंती से शुरुआत की थी। गांधी जी के बाद हमने सरदार जयंती यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल के ऊपर भी चर्चा की। आज हम लोग बात कर रहे हैं the first prime minister of India, एक ऐसे लीडर जिसने आज़ादी के बाद भारत का जो भविष्य है वो लिखने की शुरुआत की। और आज हम लोग देखेंगे एक ऐसे व्यक्तित्व के बारे में जिनके लिए ये क्यों कहा जाता है कि अगर ये ना होते तो भारत का इतिहास कुछ और होता, ये ना होते तो शायद तक भारत एक देश के रूप में आज की तारीख के अंदर हमें जैसे देखने को मिल रहा है उससे काफी विपरीत अवस्था के अंदर भी हमें मिलता। आज हम लोग चर्चा करेंगे jawaharlal nehru जी के बारे में। हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कि उनका कंट्रीब्यूशन क्या है और ओवरऑल उनके ऊपर एक असेसमेंट भी करेंगे कि क्या उनकी जो आलोचना हो रही है ये आलोचना आज के समय की प्रासंगिकता देखते हुए किस तरह से उस समय के अंदर दृष्टिकोण में देखेंगे कि कितनी सही थी और कितनी गलत थी। तो without wasting much of your time मैं आपको वेलकम करता हूं ऑन द अनस्टॉपेबल चैनल्स। दोस्तों, आज ये वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये वीडियो के आधारित ही हमने क्विज यहाँ पे रखा है जहां नेहरू जी के जीवन के कंट्रीब्यूशन, उनकी लाइफ और लेगेसी के ऊपर आज रात 8 बजे ही आपको एक देखने को मिलता है क्विज। ये क्विज Unacademy हमारी एप्लीकेशन के ऊपर है, ये फ्री के अंदर अवेलेबल है और ये वीडियो आधारित अगर आप देखोगे तो आपको Unacademy की तरफ से अमेजोन के वाउचर्स भी मिलेंगे। तो जरूर से इसके अंदर पार्टिसिपेट करिएगा। It's a free quiz just to get you aware about Nehru ji's contribution and legacy in the national movement and after the national movement as well, कि एक प्राइम मिनिस्टर के रूप में उनका क्या रोल प्ले था, एक लीडर के रूप में उनका क्या रोल प्ले था, इन सब मुद्दों के ऊपर भी चर्चा करेंगे और साथ साथ ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि इस क्विज आधारित जो मुद्दे हैं, जो सवाल है, वो आपको कितने हेल्पफुल रहते हैं सर। ठीक है, तो without wasting much of your time आपका मैं स्वागत करता हूँ। मेरा नाम प्रतीक है, मैं पिछले दस साल से हिस्ट्री कल्चर पढ़ा रहा हूँ। ये मेरी प्रोफाइल है Unacademy के एप्लीकेशन के ऊपर। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इसको कोड को स्कैन करके मुझे फॉलो करिए सो दैट आपको इंटरेस्टिंग अपडेट्स हिस्ट्री कल्चर के बारे में पता चलती रहे सर। खैर, वापिस आते हैं हमारे मुद्दे के ऊपर। मुद्दा हमारा जो है वो है Nehru ji legacy and contribution in the national movement. हम नेहरू जी को दो पार्ट के अंदर डिवाइड करने की कोशिश करेंगे। जो पहला पार्ट नेहरू जी के सेंट्रिक हम लोग चर्चा करेंगे वो है with respect to the life journey and the contribution in Indian national movement from 1900s to 1947। Actually शुरुआत तो आप देखोगे तो 1889 के आसपास ही हो गई थी, जब से नेहरू जी का बर्थ हुआ था। बट इनिशियल कुछ सालों के अंदर नेहरू जी पॉलिटिक्स में एक्टिव नहीं हुआ करते थे, पर उनकी जगह हमें पता चलेगा कि उनके फादर साहब जो मोतीलाल नेहरू है वो एक्टिव रहेंगे। तो नेहरू जी का पहला फेज जो है वो हम लोग देखेंगे आज के सेशंस के अंदर सबसे पहले, और ये फेज खत्म करने के बाद will jump to the second phase as an post independence India, और नेहरू जी की कंट्रीब्यूशन 1947 से लेकर 1964 तक कैसी रही थी, उन्होंने सोसाइटी में क्या कंट्रीब्यूशन दिया, प्लानिंग को लेके क्या कंट्रीब्यूशन दिया, भारत के अंदर विज्ञान एवं तकनीकी जो डेवलपमेंट है खास करके शिक्षा को लेके उसमें क्या कंट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलता है, welfare state, agriculture programme, socialism की पॉलिसीज, और साथों साथ नेहरू जी के लिए एक बड़ा ही प्रिय विषय रहा है वो है फॉरेन पॉलिसी, जिसको लेके आज के तारीख के अंदर भी सैकड़ों बार टिप्पणियां की गई है कि भाई नॉन अलाइनमेंट चाइना के प्रति, पाकिस्तान के प्रति उनकी जो नीति रही है, यूएसए के प्रति उनकी जो नीति रही है वो कैसी रही है, उसके ऊपर भी डिस्कशंस करेंगे। तो without wasting much of your time हम शुरू करते हैं आज सबसे पहले फेज के अंदर नेहरू जी की कहानी कैसे रही है। तो आप देखिए कि इनकी जो सरनेम है नेहरू, है ना, नेहरू मतलब नहर के पास रहने वाले, ये मूलतः से कश्मीरी पंडित थे और कश्मीरी पंडितों का भारतीय राज्य व्यवस्था के अंदर एक अलग ही उम्दा आपको योगदान देखने को मिलेगा। मैं ये क्यों कह रहा हूँ उसके पीछे के मुख्य कारण बहुत सारे हैं। सबसे मुख्य कारण ये है कि कश्मीरी पंडितों को अपनी ज्ञान, अपनी जो बोली हुआ करती थी, उनके पास जो नॉलेज हुआ करता था, जो अनुभव हुआ करता था, इस दृष्टिकोण से भारत के जितने भी स्थानिक रजवाड़े थे, जो प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे, किंगडम्स हुआ करते थे, they used to invite as advisors. और ये प्रथा आज से नहीं चल रही थी, मतलब आज़ादी के पहले से नहीं चल रही थी, सैकड़ों बहुत पहले सालों से आपको मिलेगा। इनफैक्ट करीबन इलेवन टेंथ सेंचुरी के आसपास एक कश्मीरी पंडित हुआ करते थे बिल्हान, जैसे आपको कल्हान के बारे में पता होगा, कल्हान से पहले हुआ करते थे बिल्हान। बिल्हान कश्मीर से थे, पर उनको इनवाइट किया गया था by the ruler of Chalukyan dynasty in South India, Kalyani Chalukya, Vikramaditya करके एक राजा थे, विक्रमादित्य छठे। और बिल्हान ने उनके लिए एक चरित्र लिखा था, मतलब उनकी एक बायोग्राफी लिखी थी जिसका नाम था विक्रमदेव चरिता। अब आपको ये सवाल आ रहा होगा कि pratik nayak आप क्यों ये बता रहे हो यहाँ पे कश्मीरी पंडितों के लिए, तो उसके पीछे का कारण है कि कश्मीरी पंडितों की जिस प्रकार से योगदान रही है, इसके कारण भारत के अंदर करीबन नाइनटीन सेंचुरी के आसपास, यानी कि उन्नीसवीं शताब्दी एटीन फिफ्टीज के दौर के अंदर बहुत सारे हमें पंडित वर्ग के लोग देखने को मिलते हैं जो भारत के अलग-अलग राज्यों में अपने हिसाब से प्रशासनिक, न्यायिक या धार्मिक सेवा दे रहे थे। इसमें ही कौल फैमिली, कौल फैमिली का मतलब यह है कि नेहरू जी का जो उनका फैमिली का जो सरनेम था वो तो कौल हुआ करता था, बट उनकी सेवाओं को ध्यान में रखते हुए उनके ग्रेट ग्रैंडफादर को उस दौर में एक स्थानिक राजा ने नहर के पास एक जमीन आवंटन की थी, क्योंकि पहले दौर के अंदर जितने भी राजपुरोहित हुआ करते थे या जो भी राजा के एडवाइजर्स थे, उनको एक गिफ्ट के रूप में, एक सोर्स ऑफ रेवेन्यू के रूप में, एक स्टेबिलिटी के रूप में, for his contribution and rendering of services to the state, उनको जमीन दी गई नहर के पास। तो वहाँ से ही बन गए नेहरू सर। ओके, तो आज हम बात कर रहे हैं ऐसी पर्सनालिटी के बारे में जिनका नाम है jawaharlal nehru। बट jawaharlal nehru का जो सरनेम नेहरू है वो कहाँ से आया वो मैंने आपको बताया। खैर, नेहरू फैमिली या कौल परिवार के बारे में हम लोग जब चर्चा करते हैं तो इनकी फैमिली, अ, मूल तो कश्मीर से बिलोंग कर रही थी, पर बिकॉज ये अलग-अलग राज्यों के अंदर सेवा दे रहे थे और इनके अनुभव काफ़ी ज़्यादा थे और कश्मीर में थोड़े बहुत अपॉर्चुनिटीज़ की कमी भी थी, क्योंकि it was also princely state, अगर आपको पता होगा तो डोगरा राजपूत रूल कर रहे थे। तो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम काफ़ी लोग माइग्रेट भी हुए। इस माइग्रेशन में मोतीलाल नेहरू जी की फैमिली भी हमें देखने को मिलता है कि इलाहाबाद की तरफ आ गई है। और मोतीलाल नेहरू और, अ, उनकी जो मदर हुआ करती थी जिनका नाम था स्वरूप रानी, उनके वहाँ पे ही 1889 के अंदर jawaharlal nehru का जन्म हुआ। तो करीबन 14th november 1889 का जो दिन था बड़ा प्रोमिनेंट दी है, दिन है नेहरू और कौल परिवार के, अ, दृष्टिकोण से, क्योंकि इसी के दिन इनका जन्म होता है। और इंटरेस्टिंगली, अ, वी विल सी कि ये इलाहाबाद के अंदर ही अपने कर्मभूमि और जन्मभूमि को बनाते हैं। तो मूल लिंकेजेस इनकी कश्मीर से थी, but then they had migrated down to the southern part of the country और यहाँ से इनकी शुरुआत होगी। अब देखिए आगे जो बचपन की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि 1889 के आसपास 1889 के अंदर अगर आपको भारतीय इतिहास के बारे में थोड़ा बहुत पता होगा तो ये वो दौर है जहाँ कांग्रेस की स्थापना हुए 4 साल हो चुके हैं। और कांग्रेस की स्थापना के साथ साथ हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि कांग्रेस के अंदर एक वर्ग या एक समूह निकल के आया था जिसका नाम है मॉडरेट। ये moderate politics basically Indian national movements के अंदर चल रही थी। इसी कंटिन्यूएशन में मोतीलाल नेहरू जो खुद भी एक लॉयर के रूप में हुआ करते थे, वो भी ये मॉडरेट धड़े से ही बिलोंग कर रहे थे। मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि नेहरू जी को जो इनिशियली या प्रारंभिक रूप से आप देखिए कि जो भी ट्रेनिंग मिली है, जो भी एजुकेशन मिला है, अपने फादर के द्वारा ही मिला है। और फादर के रूप में मोतीलाल नेहरू जी का अपना ही योगदान था, क्योंकि वो खुद मॉडरेट पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्व थे। लॉयर के रूप में उनकी काफ़ी सारी, अ, अच्छी प्रैक्टिस हो गई थी और कांग्रेस के अध्यक्ष भी लेटर ऑन बनेंगे। तो हमें बहुत प्रोमिनेंटली चीज़ें देखने को मिलती है, अ, with respect to Motilal Nehru. और नेहरू जी जो जिन्हों हम लोग jawaharlal nehru के रूप में पहचानते हैं, जवाहरलाल जी के साथ ये हुआ कि पहले 15 साल तक वो जब बड़े हो रहे थे, 20 साल तक, तब ऑलरेडी स्वदेशी मूवमेंट जैसी घटनाएँ हो चुकी है। तो अगर आपको जानकारी होगी तो 1905 के आसपास, अ, नेहरू को जब कहा जाता है, जवाहरलाल जी को कहा जाता है कि आपको पढ़ाई करने के लिए आगे जाना है, तब भारत के अंदर स्वदेशी मूवमेंट की शुरुआत हुई थी। स्वदेशी मूवमेंट कांग्रेस, के द्वारा एक प्रायोजित मूवमेंट था जहां एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट कांग्रेस के दोनों समूह बंगाल के विभाजन के विरुद्ध में आवाज उठा रहे थे। खैर, ये वो दौर है जब प्रारंभिक राष्ट्रवाद की दौर थी। इस दौर के अंदर नेहरू जी या जवाहरलाल जी के बारे में हम लोग जब बात करेंगे तो वो एक्टिव नहीं थे। क्यों नहीं एक्टिव थे? तो it is but obvious he was still studying his completing his graduation and other things as well sir, ठीक है। तो in fact he belong to very I would say a personality जो उस पीरियड के अंदर बड़ी इलीट क्लास से थे, क्योंकि Motilal Nehru was one of the most premium of the lawyers at that time sir, ठीक है। क्योंकि इस दौर में बहुत कम पढ़े लिखे लॉयर्स आपको मिलेंगे जो इतनी हाई क्वालिफाइड आपको मिलेंगे। तो मोतीलाल नेहरू की बैकग्राउंड के कारण जवाहरलाल जी को भी अगर आप समझने की कोशिश करिए कि जो एजुकेशन है अच्छा मिला, और इसके लिए उनकी हाई स्कूल और लेटर ऑन उनकी जो वकीलात की डिग्री है वो भी उन्होंने लंदन से ही हासिल की। तो ये इंटरेस्टिंग है। इनफैक्ट भारत में बहुत गिने चुने लोग आपको मिलेंगे जो इस प्रकार में हाई स्कूल के दौरान में ही इंग्लैंड जाके पढ़ाई कर रहे हैं, और वो भी आज से करीबन 120 साल पहले, 130 साल पहले। तो ये बड़ी प्रोमिनेंट पार्ट है। औरबिंदो की फैमिली अगर आपको पता होगी, महर्षि अरविंद जो over period of time योगी बन जाते हैं, पहले क्रांतिकारी राष्ट्रवाद में बिलीव रखते थे। औरबिंदो भी ऐसे थे जिनकी जो शिक्षा है वो इंग्लैंड में हुई थी। उनके माँ बाप चाहते थे कि उनके संतान जो है वो शिक्षा वेस्टर्न एजुकेशन, इंग्लिश एजुकेशन प्राप्त करके अपने करियर को सेट करे, बट then इतिहास को कुछ और चीज़ें पसंद थी, वही चीज़ इनके साथ भी हुई। इनफैक्ट मोतीलाल नेहरू ने बचपन से जिस प्रकार के डेमोक्रेटिक इनको मैं कहूँगा कि इंस्टीट्यूशंस और जिस प्रकार की डेमोक्रेटिक ट्रेनिंग दी थी, ये jawaharlal nehru के लिए बड़ी प्रोमिनेंटली काम में आएगी over a period of time. In fact 1912 के आसपास जब नेहरू अपनी पढ़ाई कर रहे थे, इनके कंटेम्प्रेरी पीरियड के अंदर वल्लभ भाई पटेल भी गए थे। अगर आपको पता हो 1909 के अंदर वल्लभ भाई पटेल की भी जो शिक्षा है वो इंग्लैंड के अंदर वो लेने गए थे 1909 के बाद, और 1910 के बाद, मतलब 9-10 के बाद गए थे और करीबन ढाई साल तक वहाँ रुके। ऐसे तो तीन साल का कोर्स था पर उन्होंने कंप्लीट कर दिया। इनके ऊपर हमने ऑलरेडी चर्चा कर दी है। तो ये पूरी शुरुआत है नेहरू जी की। इनफैक्ट 1913 के बाद आ, उनकी प्लान ये थी कि भारत में आए और भारत में आके इलाहाबाद हाई कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस की शुरुआत करे। हाँ, शिक्षा थी, ऑब्वियस था कि फादर की लेगेसी है, तो मन में तो यही था कि भाई वेस्टर्न एजुकेशन हमने लिया हुआ है वकीलात की और बैरिस्टर एट लॉ। मैंने आपको पहले भी कहा था कि बैरिस्टर की डिग्री बड़ी प्रोमिनेंट है, क्योंकि देखिए पहले नॉर्मली प्लीडर की डिग्री इंडिया से मिल जाती थी, मतलब जो एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, पर बैरिस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो मान्यता आपको मिलती है वो आपको इंग्लैंड में जाके ही मिलेगी सर, है ना। तो बैरिस्टर एट लॉ की जो पदवी है वो बहुत गिने चुने भारतीयों के पास हुआ करती थी। तो नेहरू इस तरह से वापिस आए जवाहरलाल, और उसके बाद ही इन्होंने वी विल फाइंड की अपना कंट्रीब्यूशन देने की शुरुआत की। अब देखिए ये थे तो मॉडरेट ही, क्योंकि उनके फादर भी मॉडरेट हुआ करते थे। वर्ल्ड वॉर वन के दौरान अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी होगी, 1914 के बाद ही Jawahar started contributing to the Indian national movement. But हमें एक चीज़ बड़ी प्रोमिनेंटली देखने को मिली कि इनका जो कंट्रीब्यूशन था वो मॉडरेट सेंट्रिक था, मतलब he was not against the government. जैसे आप देखिए गांधी जी के साथ हुआ, इवन पटेल भी इनिशियली वैसे ही थे। आ, तो वी विल फाइंड कि ऐसी कहानी आपको इनकी भी देखने को मिलती है। और 1914-1916 के ट्रांजिशन में इनके यहाँ बदलाव आने की शुरुआत हुई। दो चीज़ के अंदर बदलाव हुआ। पहला तो उनकी मैरिज बड़ी प्रोमिनेंट है कमला जी के साथ सर, ओके। और शादी के बाद व्यक्ति के अंदर ठहराव आता है, थोड़ा बहुत जीवन के अंदर एक जो गोल है जिसे बेसिकली गृहस्थ आश्रम के रूप में हम पहचानते हैं, उसकी भी शुरुआत हुई। और साथों साथ 1915-16 के अंदर जब विश्व युद्ध चल रहा था तभी उनकी गांधी जी के साथ मुलाकात होती है। अब देखिए गांधी 1915 में आए, अगर आपको याद होगा तो सर, ठीक है। एंड नाइनटीन्थ या नाइन्थ जनवरी 1915 के दिन जब गांधी जी आते हैं तब गांधी जी उतने नेशनल लीडर नहीं थे जिनकी अपील पूरे भारत के अंदर हो पाए, पर गांधी जी अलग-अलग जगह पे ट्रैवल कर रहे थे और कांग्रेस के जो दूसरे लीडर्स थे उनको मिल रहे थे। इनफैक्ट कांग्रेस में उस पीरियड में गांधी जी से बड़े नेता के रूप में आपको कोई देखने को मिलता है तो वो थे मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू बड़े स्टॉलवर्ट कंसिडर किए गए थे इस दौर के अंदर और उनका मतलब काइंड ऑफ आप देखोगे तो हुक्म का एक्का चलता था। तो जवाहर जो थे वो अपने फादर की लेगेसी के ऊपर चल रहे हैं और जवाहर धीरे-धीरे गांधी जी से भी इन्फ्लुएंस होंगे, अभी नहीं होंगे पर कुछ सालों के बाद आपको देखने को मिलता है सर, ठीक है। कहानी यह है कि 1916 में इनकी लखनऊ के अंदर पहली बार एक पैक्ट हुई थी, अगर आपको पता होगा तो। In 1916 there was a pact that was Lucknow pact. In this Lucknow pact Gandhi and Nehru had a brief discussions, okay, but this discussions was not with respect to the overall impact that Gandhi will be making on Nehru, but definitely Nehru ji का ये लेगेसी का पीरियड चल रहा है, अभी यंग एज में है, करीबन 25-26 साल की उम्र उनकी हो गई है। उनको भी लग रहा था कि जीवन में अब आगे क्या करना चाहिए, किस तरह से आगे चलना चाहिए, और इस तरह से नेहरू गांधी जी के कोई मूवमेंट के अंदर नहीं जुड़ेगी। जैसे आप देखोगे 1917 के अंदर गांधी जी ने चंपारण कर दिया, या खेड़ा का सत्याग्रह किया था, या अगर आपको पता होगा तो अहमदाबाद का सत्याग्रह किया। इन सब के सब सत्याग्रहों के अंदर हमें ये चीज़ देखने को मिल रही थी कि नेहरू सीधे-सीधे तौर के ऊपर कोई कंट्रीब्यूशन नहीं देंगे सर। क्यों? क्योंकि मॉडर्न पॉलिटिक्स में थे, गांधी जी का थोड़ा अप्रोच अलग था, सत्याग्रह जो शब्द था वो सबके लिए कन्विंसिंग भी नहीं हुआ करता था। खैर बात आगे चली, 1917 तक आते आते यही नेहरू वी विल सी कि एनी बेसेंट के साथ ही बनते। अब देखिए ये बहुत प्रोमिनेंट पीरियड है नेहरू के जीवन का। नेहरू क्योंकि इंग्लैंड से पढ़ के आए थे, उनको सत्याग्रह का कंसेप्ट समझ में नहीं आता था। इंटरेस्टिंग कहानी यह है कि नेहरू को होम रूल का कंसेप्ट बड़ा समझ में आ गया था। अब ऐसा क्यों था? क्योंकि होम रूल जिसकी मांग एनी बेसेंट कर रही थी वो खुद आयरलैंड से थी, इंग्लैंड से थी, मतलब मूल इंग्लैंड के अंदर ही आयरलैंड था, मतलब that was part of the United Kingdom at that time. आज की तारीख में भी आयरलैंड का एक पार्ट जो है, जो यूके का ही पार्ट है। तो वहां के जो आयरिश निवासी हैं, जो आयरलैंड के लोग हैं, जो स्थानिक लोग हैं, उन सब की मांग थी कि अगर आप हमें इंडिपेंडेंस नहीं दे सकते हो तो हमें होम रूल दीजिए ऑटोनॉमी के रूप में।
नेहरू उस पीरियड के अंदर जब इंग्लैंड से पढ़ के आए थे तो वहाँ की आयरलैंड की पॉलिटिक्स से काफ़ी एक्टिव हो गए थे, उनको ये समझ में आया था। इनफैक्ट इंग्लैंड ने ही उनको फेबियनिज्म की तरफ लाया। फेबियनिज्म का मतलब है जो समाजवाद के ऊपर हम लोग बात करते हैं और फेबियन सोशलिज्म की बात करते हैं, ये फेबियन सोशलिज्म मूल सी की नेहरू जी के जीवन के अंदर आई है। उसके पीछे का कारण एक ये है कि वो इंग्लैंड के अंदर इस विचारधारा से काफी प्रभावित हो चुके थे। खैर, तो इस तरह से एनी बेसेंट की लीग में जुड़े। एनी बेसेंट और तिलक दोनों के दोनों होम रूल चला रहे थे, पर एनी बेसेंट की लीग तिलक से थोड़ी अलग थी, क्योंकि तिलक की जो लीग थी वो बड़ी एक्सट्रीमिस्ट हुआ करती थी, अगर आपको याद होगा तो। और एनी बेसेंट की लीग के अंतर्गत हमें थोड़ी मॉडरेट अप्रोच देखने को मिलती है, शायद तक नेहरू इसके लिए ही उनकी लीग में भी जुड़ते हैं। खैर, बात आगे चली 1917-18 के बाद नेहरू और वी विल सी की नेशनलिस्ट मूवमेंट की तरफ जुड़ने की कोशिश करेंगे। इनका पहला पार्टिसिपेशन जो बड़े लेवल के ऊपर हुआ वो 1919 के ट्रांजिशन में होता है, जलियांवाला बाग के प्रोटेस्ट के अंदर। आपको पता ही होगा कि रॉलेट नाम का एक कानून लेके आई थी ब्रिटिश सरकार, और रॉलेट का जो कानून था जिसमें नो अपील, नो वकील, नो दलील का दायरा देते हुए जिस तरह से भारतीयों को पकड़ के जेल में डालने का प्रावधान हुआ करता था, जिसमें कोई प्रकार की ट्रायल ना हो, जिसमें कोई भी प्रकार की आपको अपील करने का मौका ना मिले, आपको कारण भी ना पता चले और सीधा आप अरेस्ट विदाउट ट्रायल कर दो, तो ये कैसे चलेगा। इसी का ही नारा देते हुए नेहरू जी ने भी रॉलेट सत्याग्रह के सामने आवाज उठाया था, या रॉलेट एक्ट के सामने सत्याग्रह के अंदर पार्टिसिपेट किया था जलियांवाला बाग के अंदर। इस पीरियड में ही उन्होंने भी अपने विचार न्यूज़पेपर्स के थ्रू भी छापने की कोशिश की या लिखने की कोशिश की, जैसे इंडिपेंडेंट नाम का एक न्यूज़पेपर भी उनके द्वारा आता था। खैर, रॉलेट का सत्याग्रह फेल हो गया। आपको पता ही होगा जलियांवाला बाग के अंदर जिस प्रकार से हिंसा हुई, करीबन 1600 से ज्यादा लोग मारे गए। गांधी जी को लगा कि ये तो मेरे लिए हिमालयन ब्लंडर है। जवाहर जो जिस तरह से मोटिवेशन होके आए थे, उनको लगा कि ये गलत हुआ है। खैर, जवाहर भी थोड़े समय तक जो मेन स्ट्रीम मूवमेंट है उससे थोड़ा और निकल के आते हैं। अब देखिए 1920 का दौर बड़ा इंटरेस्टिंग रहा है नेहरू के जीवन को लेके। क्यों? क्योंकि 1920 के दौर के अंदर नेहरू के जो नेशनलिस्ट एम्बिशंस थे उसके अंदर और एक फिर से बदलाव आने की शुरुआत हुई। एक तो न्यूज़पेपर में लिखना शुरू कर दिया था, मैंने बताया था इंडिपेंडेंट, तो ये न्यूज़पेपर्स के थ्रू अपने विचार को और प्रसारित कर रहे थे। एक साइड के ऊपर उनकी लीगल प्रैक्टिसेस भी चालू थी। लीगल प्रैक्टिसेस इसके लिए क्योंकि वकील के रूप में तो पहले से ही इनका कार्यकाल चल रहा था। अब आप देखने की कोशिश करिए कि जवाहर के जीवन के अंदर 1920 बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा है। टर्निंग पॉइंट इसके लिए क्योंकि इलाहाबाद से खुद बिलोंग करते थे और 1920 में ही भारत के अंदर जो प्रदेश कांग्रेस समितियां थी उसका गठन किया गया था गांधी जी के द्वारा। प्रदेश कांग्रेस कमेटी ऐसी संस्थाएं थी जो कांग्रेस के अंदर जो भाषा आधारित राज्यों की है उसकी भी मांग कर रही थी, और संगठनात्मक मतलब ऑर्गेनाइजेशनली अगर आप देखोगे तो कांग्रेस को एक तरह से एक इंस्टीट्यूशन के रूप में लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर सपोर्ट कर रही थी। नेहरू उस पीरियड में यूनाइटेड प्रोविंसेस के नेता बन के आए। यूनाइटेड प्रोविंसेस मतलब आज के मोटे मोटे तौर के ऊपर आप देखोगे उत्तर प्रदेश वाला विस्तार है।
और इसी पीरियड के अंदर जब असहयोग आंदोलन हुआ, non cooperation movement, you might be aware about this movement as well, okay. तो ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के अंदर नेहरू जी का योगदान आपको देखने को मिलेगा सर, ठीक है। इनफैक्ट ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920 से 1922 के बीच में चला, इस दौर के अंदर jawaharlal nehru का योगदान हमें एक पीजेंट एजिटेशन के रूप में देखने को मिलता है। और ये जो पीजेंट एजिटेशन था, इस पीजेंट एजिटेशन के रूप में हमें ये पता चलता है कि किसान सभा की स्थापना की गई थी। ये जो किसान सभा है अवध के अंदर जिस तरह से किया गया था, उसमें वी विल सी कि नेहरू जी किसानों के मुद्दे को लेकर बढ़ा चढ़ा के हाईलाइट करके बताने की कोशिश करेंगे कि किसानों के साथ अन्याय हो रहा है, उसके सामने हम आवाज उठा रहे हैं। तो 1920 का दौर बड़ा सिग्निफिकेंट रहा है नेहरू के जीवन के अंदर और इस तरह से उन्होंने किसान सभा मूवमेंट को भी आगे बढ़ाने की कोशिश की और वी विल फाइंड कि एक अपनी लीडर के रूप में जो टास्क है, मैं कहूँगा कि ये लीडर के रूप में अपनी जो पहचान है वो बनाई सर, ओके। अब आप देखिए कि नेहरू को बड़ी एम्बिशन थी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से, असहयोग आंदोलन, क्योंकि इसमें तीन मुद्दे थे। अगर आपको पता ही होगा कि एक मुद्दा था खिलाफत का, कि जहां खिलाफत के मुद्दों को लेके मुसलमानों के साथ जो अन्याय हो रहा है उसको न्याय मिलना चाहिए। दूसरा था वी विल सी कि भारत में कॉन्स्टिट्यूशनल एडवांस को लेके कि भारत के लोगों को स्वराज की जो मांग है वो फुलफिल होनी चाहिए। और तीसरा था जलियांवाला बाग के अंदर जिस तरह से कांड हुआ है, हत्याकांड हुआ है, उसके अंदर भारतीयों को न्याय मिलना चाहिए। तो इन तीन मुद्दों को लेकर जब असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था गांधी जी के द्वारा, और गांधी जी ने कहा था कि हम नॉन कॉपरेशन करेंगे तो हम कोई भी हिंसा नहीं करेंगे और कोई भी प्रकार का कार्य ऐसा नहीं करेंगे जहां सरकार को हम मौका दें सो दैट सरकार हमें सप्रेस कर पाए। यहां से ही गांधी और नेहरू के बीच में विवाद होने की शुरुआत हुई, क्योंकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के दौरान ही 1922 के अंदर चौरी चौरा की घटना होती है। अगर आपको याद होगा, Chauri Chaura is a very significant event into life of Indian national movement as well, also in the life of Nehru as well, क्योंकि नेहरू इस पीरियड में गांधी जी की आलोचना करते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं, उसके पीछे का कारण आप समझने की कोशिश करिए। गांधी जी जब चौरी चौरा अंदर जब पुलिस स्टेशन को फूंक दिया गया है, अगर आपको पता होगा तो in 1922 the police station was actually burnt down, है ना। 1922 के अंदर ये पुलिस स्टेशन के बाहर कुछ निहत्थे थे भारतीय जो असहयोग आंदोलन के जो कार्यकर्ता थे वो सब आंदोलन कर रहे थे और अपने पुलिस स्टेशन के बाहर ही उन्होंने एक होली, मतलब काइंड ऑफ आप देखोगे तो कपड़ों का दहन किया था जला के, और उसके सामने जब लाठीचार्ज हुआ तो गुस्सा अल्टीमेटली भीड़ का पुलिस स्टेशन की तरफ चला गया। खैर, काफी लोग ये भी कह रहे हैं कि तो ब्रिटिश सरकार की ही चाल थी, जहां ब्रिटिश सरकार खुद चाहती थी कि यहाँ जो व्यवस्था की गई है जिसके थ्रू विल सी कि वो खुद ही जला दे स्टेशन को, सो दैट आंदोलन को स्टॉप किया जाए। खैर, कैसे भी करके गांधी जी ने जब ये आंदोलन को स्टॉप किया तो नेहरू उसके बड़े विवादित रूप से उसका आवरण करेंगे और उसकी गांधी जी की क्रिटिसिज्म भी करते हैं। देखो, यहाँ से ही हमें पता चलता है कि नेहरू पूर्ण रूप से गांधीवादी नहीं हो रहे थे इस दौर के अंदर, पर फिर धीरे धीरे होने की शुरुआत होप को मिलेगी। तो 1922 के दौर में चौरी चौरा की घटना बनी। एंड वी विल फाइंड कि जब गांधी जी ने जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को स्टॉप किया तो नेहरू कह रहे थे कि ये क्या कर दिया सर, है ना, ये तो बहुत ही खराब वस्तु है, मैं कभी एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकता था कि एक छोटे से पुलिस स्टेशन के अंदर कुछ पब्लिक ने आके उसको फूंक देने की कोशिश की, ये किस तरह से हमको देखने को मिलेगा सर, ठीक है। तो कहानी हमें ये मिली, कहानी हमें ये देखने को मिलती है कि जो घटनाएं बनी यहाँ इस प्रकार की जो इंसिडेंट्स बन रहे थे, ये इंसिडेंट्स के कारण पूरी की पूरी जो व्यवस्था है वो चरमरा गई और नेहरू जो है वो थोड़े समय तक हमें देखने को मिलते हैं कि एंटी गांधी भी बन जाएंगे। खैर 1922-23 के आसपास का दौर आया। नेहरू का उस पीरियड के अंदर लोकल पॉलिटिक्स के अंदर बहुत ही होल्ड था। लोकल पॉलिटिक्स के अंदर हमें पता चलता है कि इलाहाबाद म्यूनिसिपालिटी के बारे में अगर आपको जानकारी होगी तो इलाहाबाद के अंदर जो लोकल नगर पालिका है वहां पे हमें ये पता चलेगा कि उसके मेयर के रूप में भी उन्होंने उसका काम किया है सर, ठीक है। So he became the mayor और काइंड ऑफ अ चीफ एग्जीक्यूटिव के रूप में हमें देखने को मिलता है उनकी पोजीशंस। और नेहरू जी का बड़ा क्लियर कट मानना था कि नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेशन करने के लिए हमें ग्राउंड के ऊपर से काम करने की बहुत आवश्यकता है। इन सब मुद्दों को लेकर ही नेहरू जी के अपने फादर के साथ भी विवाद हो गया। आप देखिए, jawaharlal nehru की अपने फादर के साथ विवाद हुआ with respect to the formation of Swaraj party. आप देखिए कि उनके फादर के नक्शे कदम के ऊपर ही चल के jawaharlal nehru नेशनल मूवमेंट के अंदर आए थे, पर यही jawaharlal nehru को अपने फादर के साथ विवाद लग गया। विवाद किस बात का लगा कि उनके फादर ने 1922 में जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टॉप हुआ और गांधी जी जब जेल में चले गए थे तो कांग्रेस के काफी सारे नेता सी आर दास, अजमल खान, इन सब ने मिलकर एक स्वराज पार्टी नामक पार्टी की स्थापना की थी। इस पार्टी का इंटेंशन ये था कि हमें बॉयकॉट रिजोल्यूशन, यानी कि जो असहयोग हमने जिस तरह से सरकार का किया हुआ है और बहिष्कार किया हुआ है उसको स्टॉप किया जाए और स्टॉप करके भारत में 1923 में जो चुनाव होने वाले हैं, इलेक्शंस होने वाले हैं, उस इलेक्शंस के अंदर पार्टिसिपेट किया जाए। अब मोतीलाल नेहरू चाहते थे कि कांग्रेस बढ़ चढ़ के पूर्ण जोश के अंदर चुनावों में भागीदारी ले, सो दैट उसका बड़ा लाभ मिले बाकी सारे लोगों को और कांग्रेस की जो पकड़ है बहुत अच्छी तरह से हो। पर उसके सामने अगर आप jawaharlal nehru को देखोगे तो jawaharlal nehru क्या कहते हैं कि देखो फादर, मैं तो लोकल इलेक्शंस में चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि हम ग्राउंड के ऊपर काम करें और हमारा कार्य ऐसा होना चाहिए जहां ग्राउंड के ऊपर पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी हो पाए। आप जब एक बार ऊपर चले जाओगे काउंसिल्स के अंदर, क्योंकि उस पीरियड की संसद हुआ करती थी, सादी भाषा में आप संसद सभ्य बन जाओगे तो आप स्थानिक मुद्दों को दरकिनार करोगे और आपकी लोगों के साथ जो संवाद है वो नहीं हो पाएगी। शायद इसी का एक कारण आपको मिलता है नेहरू के जीवन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिन्होंने अपने ही फादर के साथ विवाद करते हुए कहा कि नहीं, मैं आपकी पार्टी नहीं जोड़ूंगा।
और इसके कारण वी विल सी कि जब स्वराज पार्टी बनी तो कांग्रेस के अंदर दो धड़े थे। एक था प्रो चेंजर का ग्रुप, जिसका मानना था कि कांग्रेस को अपना संविधान बदल के कांग्रेस की जो पार्टी पॉलिटिक्स है उसके ऊपर आके हमें चुनाव में भागीदार लेना चाहिए। पर jawaharlal nehru एक ऐसे व्यक्ति थे जिनको नो चेंजर के रूप में कहा गया है। नो चेंजर इसके लिए क्योंकि नेहरू जी का ये मानना था कि भाई मैं कोई भी वस्तु का बदलाव नहीं करूंगा, मुझे जो higher level of political system है उसमें पार्टिसिपेट नहीं करना है, क्योंकि उसके अंदर पार्टिसिपेट करने से हम एक बार सत्ता में जाएंगे, हो सकता है कि हमारी जो काइंड ऑफ पकड़ है पब्लिक के अंदर वो भी टूट जाएगी। तो बहुत सारी चीजें हमको यहाँ से मिलती है। खैर 1922-23 के आसपास का ट्रांजिशन मैंने आपको बताया कि became the chairperson of the Allahabad municipality. In fact Congress के जनरल सेक्रेटरी के रूप में भी उनकी कंट्रीब्यूशन हुई और साथों साथ संस्थाओं के अंदर भी उन्होंने योगदान दिया। बहुत सारी लोकल ऑर्गेनाइजेशंस हुआ करती थी, जैसे एक सेवा दल करके एक बॉडी हुआ करती थी। ये सेवा दल नामक संस्था के अंदर भी jawaharlal nehru कंट्रीब्यूट करते हैं। इनफैक्ट नेहरू चाहते थे कि हम जितना मूवमेंट ग्राउंड से करें उतना ठीक रहेगा। बात आगे चली 1925-26 के ट्रांजिशन के अंदर नेहरू बेसिकली एक्टिव पॉलिटिक्स में थे, कंस्ट्रक्टिव वर्क करते रहते थे छोटा मोटा। ये कंस्ट्रक्टिव वर्क के अंदर वी विल फाइंड कि जैसे 1925 में बेलगांव कांग्रेस होती है, 1924 के अंदर कानपुर कांग्रेस होती है, उसमें भी उनका जो एक्टिव रोल है वो चलता रहा। एक्टिव रोल के अंतर्गत जो कंटिन्यूटी नेहरू के जीवन में आई 1927 के अंदर आएगी, जो बहुत ही लैंडमार्क कंटिन्यूटी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी उनकी गांधी जी के साथ एक डाइकोटॉमी देखने को मिली। मैंने कहा कि जैसे गांधी जी के साथ उनका एक संवाद हुआ था 1922 के अंदर, और जब गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को स्टॉप किया तो उसको लेके बड़े चिंतित हो जाते हैं नेहरू, और गांधी को और गांधी को वो क्रिटिसाइज भी करते हैं, उनकी एक्शंस को भी क्रिटिसाइज करते हैं कि गांधी जी आपको ये नहीं करना चाहिए था, you should not have done this. उसी की कहानी आपको फिर से नेहरू के जीवन के अंदर आगे देखने को मिली, और वो कहानी थी 1927 के दिसंबर महीने के अंदर होने वाले मद्रास सेशन के अंदर। अब देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूं, क्यों? क्योंकि दिसंबर 1927 का ये दौर है जब भारत के अंदर ब्रिटिश सरकार ने एक घोषणा की थी कि हम जॉन साइमन नाम के व्यक्ति की अध्यक्षता में कमीशन की रचना करके भारत में तात्कालिक रूप में भेज रहे हैं। You might be aware about कि फरवरी 1928 के अंदर जॉन साइमन इंडिया के अंदर आया था। जॉन साइमन ये वही व्यक्ति है जिसने साइमन कमीशन की अध्यक्षता की थी। It was an all white commission, जहां सातों के सातों सदस्य सब गोरे लोग थे और उसको लेके काफी बुआबुम मच गई थी। ये बुआबुम के परिणाम स्वरूप नेहरू जी उस पीरियड में उसके रिएक्शन के अंदर अपना एक प्रस्ताव लाते हैं। तो जब जॉन साइमन के कमीशन की घोषणा की गई थी, साइमन आया नहीं था उस दौर में, पर साइमन कमीशन की खाली घोषणा की गई थी। इस घोषणा के एक प्रतिरोध के सम, समकक्ष आप देख सकते हो या उसके रिएक्शन के समकक्ष आप देख सकते हो, तो हमें देखने को मिलती है एक इंटरेस्टिंग कहानी मद्रास सेशन के अंदर।
1927 के दिसंबर के अंदर नेहरू उस पीरियड के अंदर सुभाष चंद्र बोस के बड़े अंगद हो गए थे, क्योंकि इस पीरियड में सुभाष चंद्र बोस भी बहुत ही प्रोमिनेंट लीडर के रूप में आए। खैर, बोस के ऊपर उनकी जब जयंती आएगी तब और भी चर्चा करेंगे जनवरी महीने के अंदर कि सुभाष चंद्र बोस की कंट्रीब्यूशन क्या है। खैर, बात यह है कि मद्रास के अंदर इनकी एक बहुत बड़ी योगदान आपको मिलती है बोस के साथ मिलके। अब हुआ क्या था, what was happen and why I am talking कि he is having a conflict with Gandhi ji at that time. तो 1927 के आसपास जब साइमन की एंट्री हुई भारत में, या साइमन की एंट्री नहीं हुई थी पर साइमन की खाली घोषणा की गई थी, उसके रिएक्शन में कांग्रेस ने एक मद्रास के अंदर सेशन बुलाया था, क्योंकि वो कांग्रेस का एनुअल सेशन हुआ करता था, तो साल में एक दफा ये लोग दिसंबर महीने के अंदर मिला भी करते थे। ये जो सेशन हुआ था इसको कहते हैं मद्रास सेशन। ये मद्रास सेशन के अंदर वी विल फाइंड कि कांग्रेस के लीडर्स ने मिलके अपना गोल जो है वो बदल दिया था और लिखा था कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस करना है। सुनिए मेरी बात सर, ओके, कंप्लीट इंडिपेंडेंस करना है। ये प्रस्ताव को पास करवाने के पीछे सुभाष चंद्र बोस और jawaharlal nehru ही थे। आपको जानकारी होगी कि 1930 के अंदर तो फिर हमने पूर्ण स्वराज यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस का नारा दे ही दिया था, पर 1927 के अंदर ही नेहरू सुभाष बाबू के साथ मिलके पूर्ण स्वराज का नारा देने की कोशिश कर रहे थे और कह रहे थे कि कांग्रेस का जो गोल है वो बदल देना चाहिए, अब हमें स्वराज से एक स्टेप आगे जाके पूर्ण स्वराज की तरफ जाना चाहिए। खैर, वो पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं हुआ, पर कहने की बात मेरी ये है, this is what I want to conclude is that कि complete independence was first actually I would say as a part of Congress resolution passed by Nehru, but later on Gandhi ji ने अपना वीटो यूज किया और वीटो यूज करने के बाद कहा कि नहीं, अभी देरी है, हमें अभी पूर्ण स्वराज की तरफ नहीं जाना चाहिए, हमें साइमन के रिपोर्ट के बारे में थोड़ा वेट करना चाहिए। इंटरेस्टिंग कहानी यही है कि इस दौर में भी नेहरू बेसिकली भारत के बाहर गए होते हैं। उन्होंने इसी दौर के अंदर सोवियत संघ की मुलाकात ली थी। सोवियत संघ वही प्रदेश है जिसे यूएसएसआर के रूप में हम पहचानते हैं, Union of Soviet Socialist Republic. Lenin की मृत्यु हो चुकी है और स्टालिन सत्ता के ऊपर आया है। इस दौर के अंदर सोवियत संघ ने न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी की रचना की थी, एनईपी कहते हैं। ये एनईपी लेनिन ने स्थापना की थी और इसी के बाद स्टालिन ने आके प्लानिंग मॉडल को लागू किया था और रिसोर्सेज को नेशनलाइज करते हुए पूरी इकोनॉमी को कमांड इकोनॉमी के अंदर कन्वर्ट किया था। ये जो व्यवस्था थी इसको देख के jawaharlal nehru बड़े सिग्निफाई होके और उससे काफी मोटिवेटेड होते हैं, क्योंकि जवाहर को लग रहा था कि अगर सोवियत संघ जो एकदम बैकवर्ड कंट्री के रूप में हुआ करता था, एक ऐसा कंट्री जिसके पास कोई रिसोर्सेस नहीं थे या रिसोर्सेस थे पर उपयोग में करना नहीं आता था, एक ऐसा कंट्री जिसके यहाँ हम ये कह सकते हैं कि आ, बहुत बड़ी poverty, famine, civil war, crisis चल रही थी, वो धीरे-धीरे डेवलप हो रहा है, वो धीरे-धीरे ग्रो कर रहा है। तो जवाहर इससे ही काफी इंस्पायर्ड हुए। मैं ये क्यों बता रहा हूँ उसके पीछे का कारण आप समझिए कि 1927 के दौर के अंदर इसी मॉडल को मोटिवेट होके नेहरू जब भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे आज़ादी के बाद, तो हमें एक चीज़ बड़ी प्रोमिनेंटली देखने को मिलती है कि यही नेहरू उसको आगे इंप्लीमेंट करेंगे in the command economy. You might be aware about the command economy model where the state decides every economic activities, है ना, पिन से लेके प्लेन तक ऑलमोस्ट स्टेट सब कुछ बनाता है with scope left for private sector, क्योंकि सोवियत संघ में भी इनिशियली प्राइवेट सेक्टर अलाउड था, जैसे भारत के अंदर आपको मिलता है वैसे ही सोवियत संघ के अंदर भी था। पर कहने की बात मेरी ये है कि इस प्रकार की व्यवस्था बनाई थी। इनफैक्ट इस पीरियड में नेहरू काफी सारे भारतीय क्रांतिकारियों से भी मिले थे, है ना। भिखाजी कामा जो उस पीरियड के अंदर यूरोप में थी, वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय बर्लिन में थे, लेटर ऑन फिर वो चले जाते हैं over a period of time to Soviet संघ, वो स्टालिन के साथ योगदान देने की कोशिश करेंगे। इनफैक्ट ये विजिट बड़ी प्रोमिनेंट है with respect to Nehru life, क्योंकि यहाँ से ही नेहरू और सोशलिज्म की तरफ जाने की कोशिश करेंगे, जिसे हम लोग कहते हैं समाजवाद, जिसके थ्रू नेहरू चाहते थे कि व्यवस्था को बेसिकली कैसे चलाया जाए। खैर 1928-30 तक का पीरियड इंटरेस्टिंग रहा, क्योंकि इंडिया से तो कोई साइमन कमीशन का मेंबर नहीं बना, पर मोतीलाल नेहरू जो नेहरू जी के फादर हुआ करते थे, उनकी अध्यक्षता में कमेटी बनती है, जिसे हम लोग कहते हैं नेहरू कमेटी का रिपोर्ट। आप देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी मैं बता रहा हूँ। नेहरू कमेटी की अध्यक्षता में या मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में कमेटी बनी थी। ये कमेटी के अंदर नेहरू जी के डेमोक्रेटिक ओपिनियंस को आप समझिए। क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इस कमेटी के अंदर जब jawaharlal nehru उसके मेंबर बने तो उनके फादर ने जब रिपोर्ट तैयार किया तो रिपोर्ट के अंदर जो पूरा स्ट्रक्चर था उसमें भविष्य के भारत के संविधान की बात की थी। उसके स्ट्रक्चर के अंदर ये मांग की गई थी कि भारत को डोमिनियन स्टेटस बेस्ड पॉलिटिक्स को अपनाना चाहिए और under the dominion status based politics या political structure the government of India should function. Motilal Nehru की ये मांग देख के jawaharlal nehru बड़े अपने ही फादर से परहेज करते हैं। आप देखिए कि कितनी डेमोक्रेटिक इनके विचार थे। इनके फादर के साथ मतभेद थे, इनके गांधी जी के साथ मतभेद हुए, लेटर ऑन इनके काफी सारे लीडर्स के साथ मतभेद रहेंगे। इंटेंशन ये था कि सबसे बढ़िया स्ट्रक्चर निकल के आए। और इसके लिए जब मोतीलाल नेहरू जी ने अपना रिकमेंडेशन दिया और कहा कि भविष्य के भारत के निर्माण के पॉइंट ऑफ व्यू से और भविष्य के भारत की जो स्थापना कर रहे हैं हम, उसके दृष्टिकोण में ध्यान में रखते हुए हमें ऐसी एक स्ट्रक्चर होनी चाहिए जहां डोमिनेंट स्टेटस होना चाहिए, पूर्ण इंडिपेंडेंस या कंप्लीट फ्रीडम नहीं होना चाहिए, पूर्ण स्वराज नहीं होना चाहिए। तो उसको देखे नेहरू बड़े नाराज हो गए। उन्होंने अपने फादर की ही आलोचना कर दी। jawaharlal nehru जो उस कमेटी के सदस्य भी थे और उनके फादर के मैं कहूँगा कि विरोधी भी बन गए थे, इससे समझ में आ रहा है कि नेहरू जी के विचार कैसे रहे होंगे उस दौर में। 1928 के अंदर नेहरू कमेटी की रिपोर्ट के अंदर खुद मेंबर होते हुए भी उन्हीं के ही फादर ने जब अपने ही प्रपोजल को रिजेक्ट किया, मोतीलाल नेहरू ने jawaharlal nehru के प्रपोजल को रिजेक्ट किया, तो उसके विरोध में जाके उन्होंने एक इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की थी। सर बड़ी इंटरेस्टिंग लीग है ये, सुभाष बाबू के साथ मिलकर इन्होंने बनाई थी। इनफैक्ट 1920-30 का दौर jawaharlal nehru के जीवन के अंदर बड़ा प्रोमिनेंट रहा है, क्योंकि इस दौर के अंदर जवाहर देखोगे तो आप सुभाष चंद्र बोस के साथ जुगलबंदी करते हुए आगे चल रहे थे। खैर, बात आगे चली 1928 के बाद का पीरियड आया। 1928 के बाद वी विल सी कि जब कांग्रेस के अंदर घमासान मच गया और नेहरू कमेटी के रिपोर्ट को लेके भी बड़ी जब चर्चाएँ हुई तो फाइनली गांधी जी कंसीड करते हैं और गांधी कहते हैं कि सरकार को एक आध साल देते हैं, let us give one year to the government and if in within one year if the government does not implement the Motilal Nehru committee report we will make sure कि will go for पूर्ण स्वराज। इसी पूर्ण स्वराज के नारा को हाईलाइट करते हुए 1930 में jawaharlal nehru पहली बार अगर आप देखोगे तो कांग्रेस के अध्यक्ष बनेंगे इन द 1929 लाहौर सेशन, याद रखिएगा सर, ठीक है। तो it was the first time Nehru will be becoming the president. क्यों? क्योंकि प्रेसिडेंट के रूप में इनके पहले इनके फादर जो थे वही कांग्रेस के बार अध्यक्षता कर चुके थे और और भी लीडर्स आपको मिलेंगे। And this is how we will find कि Jawahar's legacy became very important sir, okay. In fact 1930 में लाहौर में रावी नदी के किनारे जब उन्होंने जो स्पीच दी थी, ये स्पीच में उन्होंने बहुत क्लियर कट कह दिया था कि we have an open conspiracy to free this country from foreign rule. अब हम लोग पूर्ण स्वराज का नारा दे के आगे चल रहे हैं और पूर्ण स्वराज का नारा दे के आगे चल रहे हैं तो हमारी अब ये एक षड्यंत्र है, ये खुला षड्यंत्र है। जब हम भारत के अंदर से ब्रिटिश हुकूमत को उखाड़ फेंकेंगे, हम फ्रीडम के लिए संघर्ष कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि नेहरू की लेगेसी कैसे निकल के आई है। खैर, यही नेहरू पूर्ण स्वराज का नारा देते हुए इसके बाद जो इमीडिएट आंदोलन शुरू होता, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, उसमें भागीदारी देते हैं। खैर, उसके बाद उनको पकड़ भी लिया गया क्योंकि उन्होंने नमक के कानून का विरोध किया था और इसके कारण 1930 में ज़्यादा एक्टिव पॉलिटिक्स में वो नहीं मिलेंगे। इंटरेस्टिंग स्टोरी ये है कि 1930-31 के बाद जब उनको छोड़ा गया और गांधी इरविन पैक्ट हुआ 1931 में, अगर आपको जानकारी होगी, जनवरी के अंदर ये पैक्ट होने की शुरुआत हुई थी, इसे हम लोग दिल्ली पैक्ट के रूप में पहचानते हैं। इसके बाद कराची के अंदर कांग्रेस की मीटिंग हुई। कराची कांग्रेस की सिग्निफिकेंस ये थी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल कांग्रेस के पहली बार प्रेसिडेंट बनेंगे। पर सरदार वल्लभ भाई पटेल जब प्रेसिडेंट बने तो कांग्रेस के अंदर एक प्रस्ताव पास किया गया था नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम का। नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम और भविष्य का भारत के अंदर स्वराज की परिभाषा क्या होगी और किस तरह से भारत को स्वराज को डिफाइन किया जाएगा। मजे की बात यह है कि जो रिजोल्यूशन जो कामकाज करना था वो नेहरू जी ने किया था। मतलब नेहरू 1930 में भी कांग्रेस के अध्यक्ष रहे या 1929 में रहे, नॉट 1930, 1930 में तो कोई आंदोलन के कारण कोई ये प्रस्ताव ही पास नहीं हुआ था। 1929 में लाहौर के अंदर कांग्रेस के अंदर जब अधिवेशन हुआ पूर्ण स्वराज का नारा देते हुए, 1930 में तो नहीं बने, 31 में पटेल अध्यक्ष बनते हैं। पटेल अध्यक्ष बनते हैं, पर मजे की बात यह है कि जो कांग्रेस का प्रस्ताव था वो नेहरू ने लिखा था। भविष्य के भारत में राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम जो सोशलिज्म आधारित होगा, इसका पूरा मॉडल नेहरू जी ने उसी पीरियड के अंदर कल्पना करते हुए लोगों को दिखाया था कि what will be the new economy के अंदर national economic programme of this country, इस देश को हम कैसे चलाएँगे। ये सब कुछ नेहरू जी ने 1931 में ही उस टाइम के अंदर ड्राफ्ट करके किया था।
नेहरू की चिंता 1930 के दशक में बड़ी इंटरेस्टिंग रही है। इंटरेस्टिंग इसके लिए रही है क्योंकि नेहरू को लग रहा था कि भारत की आज़ादी तब तक पूरी नहीं हो सकती जब तक भारत के अंदर जो रजवाड़े हैं, कितने साढ़े पाँच सौ से अधिक ज्यादा रजवाड़े हैं, उनका भी इंटीग्रेशन हम भारत के अंदर ना करें। देखिए इंटरेस्टिंग स्टोरी है। पटेल जैसे उस पीरियड में या आज़ादी के बाद प्रिंसली स्टेट्स के मर्जर को लेके पूरा का पूरा अपना कमर कसते हैं, वैसा ही हमें नेहरू के अंदर भी देखने को मिलता है। और नेहरू की एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन ये थी कि 1935 तक आते आते वी विल फाइंड कि नेहरू उस पीरियड में स्टेट्स पीपल कॉन्फ्रेंस को एड्रेस करने की शुरुआत करेंगे। स्टेट पीपल कॉन्फ्रेंस का मतलब है कि भारत के अंदर जो प्रिंसली स्टेट थे, जो रजवाड़े थे, ये रजवाड़ों को वहां के अंदर की जो लोकल पॉलिटिकल सिस्टम थी उसको रिफॉर्म लाने के लिए और प्रिंसली स्टेट्स के जितने भी लोग हैं उनको इंडियन नेशनल मूवमेंट के अंदर इंटीग्रेट करने के लिए भी नेहरू उस दौर के अंदर कटिबद्ध थे, क्योंकि ये नेहरू की ही विजन थी along with Patel and Gandhi, I would not say, but Nehru की एक्टिविटी आपको बहुत देखने को मिलती है। तो ऑलरेडी एक प्रजामंडल नाम की एक संस्था बनी थी, अखिल भारतीय प्रजामंडल, जयनारायण व्यास, उछंगरा, उछंगरा ढेबर, विल फाइंड की लेटर ऑन फिर शेख अब्दुल्ला है कश्मीर की तरफ से, वी विल फाइंड की हमें श्यामदास मेहता, तो ऐसे लोग आपको देखने को मिलते हैं। इन सबको एड्रेस करेंगे और कहेंगे कि भाई देखिए हमें क्या कार्य करना चाहिए। इनफैक्ट नेहरू 1935 में बड़ी सिग्निफिकेंटली क्रिटिसिज्म करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की। आपको जानकारी होगी कि 1935 में भारत सरकार ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लेके आए थे, तो उसमें ढांचा ऐसा बनाया गया था जहां फेडरल पॉलिटी की बात की गई है और कहा गया है कि जो रजवाड़े हैं वो भी अपना सब भेजेंगे। तो नेहरू जी ने इस कानून को जब देखा तो उनको समझ में आया कि ये कानून तो भारत की सरकार को चला ही नहीं सकता या भारत को चला ही नहीं सकता। इसके लिए नेहरू जी ने एक शब्द इसको लेके किया था और कहा था कि ये पूरा का पूरा कानून जो है it is equivalent to all brakes and no engines, है ना, कि ये कानून आपने जो पास किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ये कानून के अंदर कुछ है ही नहीं सिवाय के ब्रेक्स, क्योंकि इस कानून के द्वारा आप अल्टीमेटली भारतीय लोगों के लिए तो कुछ कर ही नहीं रहे हो। You are not doing anything well for the Indian people and Indian masses, you are trying to take away whatever political autonomy that Indians had, और आप इतने सारे ऑब्स्ट्रक्शंस क्रिएट कर रहे हो इन बिटवीन, तो उससे हम कभी आगे ही नहीं जा पाएंगे सर, ठीक है। तो ये जो all brakes and no engines की कहानी है वो भी क्रिटिसिज्म के रूप में आपको देखने को मिलेगी। एंड वी विल फाइंड कि नाइनटीन थर्टीज़ का दौर नेहरू के जीवन के लिए बड़ा प्रोमिनेंट रहा। अ, ये प्रोमिनेंट इसके लिए रहा क्योंकि इनके ही जीवन से वी विल फाइंड कि उनकी जो पार्टनर थी, अ, कमला नेहरू जी, उनकी मृत्यु हो गई थी एंड, अ, थोड़े समय तक वो दुख में भी रहे। इनफैक्ट उस पीरियड में, अ, उनकी वाइफ की ट्रीटमेंट कराने के लिए वो यूरोप में गए थे।
ट्यूबरकुलोसिस और, और भी बीमारी हमको यहाँ से मिलेगी। एंड uh, उनकी पार्टनर uh, के मृत्यु के बाद थोड़े दुख में थे, but then he he recovered back sir. Okay, अब देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। ये 1936-35 का पीरियड है। इस पीरियड में यूरोप के अंदर हिटलर आ चुका है जर्मनी में सत्ता के ऊपर, और हिटलर ने भी जर्मनी का उस टाइम पे विकास किया था। He try to develop Germany into one of the fastest growing economies and political powers in Europe, and he was challenging it anyhow. और हिटलर की उस टाइम की जो इंटरनल पॉलिटिक्स थी, मतलब जैसे यहूदियों, जूइश कम्युनिटीज़ के प्रति जो उसके विचार थे वो बाहर नहीं आए थे, और एक्शंस भी ऐसे आपको बाहर नहीं मिलेगी। वैसे ही आपको मुसोलिनी मिलता है जो इटली के अंदर फांसी पार्टी का लीडर हुआ करता था। तो Mussolini wanted to create a grouping of anti British colonies, okay ना, जितने भी कॉलोनियल पावर्स है और जितने भी कॉलोनीज है जहां ब्रिटिश सरकार रूल कर रही है उसके सामने आवाज़ उठाने के लिए। तो नेहरू जी को इनवाइट किया जाता है मुसोलिनी पर। नेहरू इज लाइक कि no, I will not meet you mister Mussolini, because your working no doubt it might be anti British और एंटी इंपीरियलिज्म। आपकी जो विचारधारा है वो साम्राज्यवाद के अगेंस्ट में है, ब्रिटिश साम्राज्यवाद के अगेंस्ट में, पर आप अल्टीमेटली हो तो साम्राज्यवादी ही, क्योंकि fascism also believes into radical form of nationalism, it also believes into the fascist empire of its own, bringing Roman glory. तो नेहरू बेसिकली कह रहे हैं कि देखो मैं ब्रिटिश का तो विरोधी रहा हूँ, पर मैं आपका भी सपोर्टर नहीं रहूंगा sir. Okay, and that is one of the reasons we will find कि उन्होंने मुसोलिनी के अंदर की जो मांग थी वो नहीं की। इनफैक्ट वो स्पेन के अंदर बड़े इन्वॉल्व रहे। अब देखिए 1936-37 का पीरियड बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि स्पेन में सिविल वॉर हो रही थी और सिविल वॉर के अंदर सरकार के सामने सोशलिस्ट लोग थे। सरकार अल्टीमेटली we will find कि जनरल फ्रैंको करके एक डिक्टेटर चला रहा था। तो ये जनरल फ्रैंको जो हिटलर का दोस्त था उसके सामने भी ये आवाज़ उठाते, तो बड़े इंटरनेशनलिस्ट रहे हैं उनके विजन के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड इस तरह से 36-37 का पीरियड नेहरू जी के अंदर बड़ा इंटरेस्टिंग रहा। खैर 1930 29 से ही जब लाहौर के अध्यक्ष बने और उसके बाद आगे चलते गए, उसके बाद दो दफा फिर से नेहरू 1936 और 37 के अंदर कांग्रेस के अध्यक्ष बने। ये बड़ा प्रोमिनेंट है क्योंकि इस प्रोमिनेंट सालों के अंदर कांग्रेस ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के आधारित जो इलेक्शंस होने थे, प्रोविंशियल इलेक्शंस थे, उसमें पार्टिसिपेट करने का भी आ, मैं कहूंगा कि जो कंट्रीब्यूशन था वो लिया। और 1937 में जो इलेक्शन हुए, ये इलेक्शन को फैजपुर सेशन के अंदर we will see कि पास किया गया था। ये इसमें कांग्रेस को पार्टिसिपेट करना है, उसको लेके फैजपुर सेशन के अंदर डिस्कशन हुए। Faizpur is in Maharashtra, Jalgaon district, north Maharashtra के अंदर आपको मिलेगा, धुले के पास। और वहां पे ये पहला ग्रामीण सेशन था। ग्रामीण सेशन का मतलब है रूरल सेशन। ये रूरल सेशन के अंदर भी नेहरू ही थे जो अध्यक्षता करेंगे। तो कहने की बात हमें ये मिलती है कि नेहरू 1937 के कांग्रेस के इलेक्शंस के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। करीबन अस्सी हजार किलोमीटर्स की उन्होंने यात्रा की थी उस दौर में।
जस्ट टू मेक श्योर कि कांग्रेस का जो इलेक्शन कैंपेन है, कांग्रेस का जो इलेक्शन कैंपेन है, ये इलेक्शन कैंपेन में कांग्रेस करीबन सक्सेसफुल रहे। और ये नेहरू ही थे जिनके कंट्रीब्यूशन से, ये नेहरू ही थे जिनके कंट्रीब्यूशन से, जिनके योगदान से करीबन सात राज्यों में, in seven states you will find Congress will emerge victorious. और बाकी दो राज्यों के अंदर भी हमें ये देखने को मिला कि कांग्रेस की जो सरकार है ऑलमोस्ट बनने की कगार के ऊपर आ चुकी थी सर, ठीक है। तो seven plus two almost nine states के अंदर कांग्रेस अपनी प्रेजेंस बनाने की कोशिश करेगा। और कहानी ये कही गई है कि ये सब नेहरू ही थे जिनके कंट्रीब्यूशन के कारण, या वी विल सी कि जिनके योगदान के कारण ये हुआ। इनफैक्ट 1936-37 में कांग्रेस अपनी एग्रेरियन पॉलिसी की तरफ चली जाती है एंड एग्रेरियन पॉलिसी को भी लागू करती है। इसके लिए भी कहीं ना कहीं नेहरू जी की योगदान आपको मिलती है। इनफैक्ट ऑल इंडिया किसान सभा जैसी संस्थाओं के साथ भी उनका जो नाता जुड़ा, इसके कारण किसानों का जो विजन है और कांग्रेस का विजन है वो भी नेहरू ने मर्ज कराया। और इस तरह से कांग्रेस की अध्यक्षता के अंदर तीन दफा उन्होंने अध्यक्षता की आजादी से पहले। After independence he worked for Congress as a Congress president three times. Okay, हमें ये पता होना चाहिए। बात आगे चली, 1937 के बाद का ट्रांजिशन बड़ा सिग्निफिकेंट है, क्योंकि इस दौर में मैंने बताया नेहरू और बोस की जुगलबंदी चलती थी और इस जुगलबंदी का परिणाम ये हुआ कि सुभाष चंद्र बोस फाइनली 1938 में कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने। अब जब कांग्रेस के प्रेसिडेंट हरिपुरा के अंदर सुभाष चंद्र बोस बने, ये भी सूरत के पास एक गाँव में ही हुआ था कांग्रेस का सेशन, क्योंकि गांधी चाहते थे कि कांग्रेस जो है वो ग्रामीण विस्तारों में हो। तो नेहरू उस पीरियड में सुभाष बाबू के साथ मिलकर काम करते हैं। और अब नेहरू का जो आर्थिक दृष्टिकोण था, खास करके प्लानिंग कमेटी की जो स्थापना करने की थी बात, उसको लेके इन्होंने नेशनल प्लानिंग कमेटी की रचना करवाई। ये नेशनल प्लानिंग कमेटी के पॉइंट ऑफ व्यू से 1938 में jawaharlal nehru डिसाइड करते हैं कि मैं ये कमेटी का अध्यक्ष बनते हुए भविष्य के भारत के अंदर जो फाइव इयर्स प्लान, जो पंचवर्षीय योजना है, कैसे लागू करनी है, किस तरह से भारत को प्लानिंग मॉडल में आगे लेके जाना है, इन सब वस्तुओं का भी कार्य jawaharlal nehru ही करेंगे। तो कहने की बात मेरी ये है, this is what I want to convey to you, कि नेहरू का इकोनॉमिक थॉट 1938 तक आते आते उभर के आ चुका है। अब आखिर के जो 6-7 साल है बड़े प्रोमिनेंट रहे हैं, क्योंकि इस दौर में नेहरू जी अब कांग्रेस से भी मनमुटाव होगा, उनके अपने लीडर्स के साथ भी मनमुटाव होगा। जैसे 1939 के अंदर हमें ये देखने को मिला कि नेहरू जी का सुभाष चंद्र बोस के साथ मनमुटाव हो गया। मनमुटाव का मतलब ये था कि उस पीरियड के अंदर सुभाष चंद्र बोस जब त्रिपुरी के अंदर कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं और जब सुभाष चंद्र बोस के सामने कांग्रेस की वर्किंग कमेटी ने अपना रिजिग्नेशन कर दिया तो उसमें सुभाष चंद्र बोस को सरप्राइज ये नहीं हुआ कि कांग्रेस ने मेरे सामने बगावत की, उनको दुख और सरप्राइज इस तरह से हुआ कि मेरे ही साथी और मेरे बड़े ही प्रिय अजीज मित्र जवाहर मेरे से क्यों विरोध में गए। खैर, ऐसी बहुत सारी घटनाएँ देखने को मिलती है, पर Nehru continued his legacy. In fact इस पीरियड में नेहरू कम्युनलिज्म के सामने भी आवाज उठा रहे थे। कम्युनलिज्म क्यों? क्योंकि उस पीरियड में 1940s के समय पे मुस्लिम लीग की स्थापना हो चुकी थी और मुस्लिम लीग नामक जो पार्टी है जो 1906 में ही बन चुकी थी, पर उन्नीस सौ उनचालीस चालीस के अंदर मुस्लिम लीग बड़ा ही कम्युनल एजेंडा चला रही थी भारतीयों के अंदर, उनके अंदर एक प्रकार की हम लोग कह सकते हैं कि डिवाइड एंड रूल करने के लिए। तो उसके सामने भी हमें ये पता चलता है कि नेहरू जी आवाज़ उठाएँगे और कहेंगे कि ये नहीं होना चाहिए। इनफैक्ट 1940 के दौर के अंदर Jawahar will be continuing his legacy and contribution in the form of different different movement. जैसे 1940 में अगस्त महीने के अंदर अगर आपको जानकारी होगी तो गांधी जी ने इंडिविजुअल सत्याग्रह की शुरुआत करवाई थी। इंडिविजुअल सत्याग्रह मतलब व्यक्तिगत सत्याग्रह। 1940 के अंदर अगस्त ऑफर आया था। अगस्त ऑफर के विरुद्ध में जो वाइसरॉय था हमारा लिनलिथगो, उसके सामने एक आंदोलन करने की कोशिश की गई थी। इस आंदोलन में गांधी जी ने ये कहा था कि हमें आ, बड़ा कोई आंदोलन नहीं करना चाहिए, we should not start a national movement as of now, क्योंकि इसकी इम्पैक्ट ब्रिटिश के ऊपर कुछ और तरह से बनेगी। बट we will see कि ओवर अ पीरियड ऑफ में नेहरू ही थे जिन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह को भी आधार बनाया। इनफैक्ट इंडिविजुअल सत्याग्रह पहला विनोबा भावे ने शुरू किया था आ, आपकी सेवाग्राम या वर्धा नाम की जगह से, जहां से इनका आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और यही इंडिविजुअल सत्याग्रह के जो दूसरे सत्याग्रही बने वो नेहरू बने। आप देखिए कि इस पीरियड में नेहरू गांधी जी के साथ थोड़े बहुत इनके मनमुटाव पहले भी हो चुके थे। जैसे मैंने आपको बताया कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय पे जब चौरी चौरा की घटना बनी उनको क्रिटिसाइज किया गया। लाहौर कांग्रेस के पहले पूर्ण स्वराज का जब नारा देने की बात हुई उन्नीस सौ सत्ताईस में मद्रास कांग्रेस के अंदर, तभी भी उन्होंने गांधी जी को क्रिटिसाइज किया, क्योंकि गांधी की मेथडोलॉजी अलग थी, नेहरू की अलग हुआ करती थी। बट इंटरेस्टिंगली हमें एक चीज़ बड़ी क्लियर हो गई थी कि 1940 तक आते आते गांधी जी को लग रहा था कि मेरे शागिर्द के रूप में कोई चल सकता है, मेरे शिष्य के रूप में, मेरे डिसाइपल के रूप में कोई कर सकता है, तो वो गांधी को लग रहा था कि वो नेहरू ही थे। In fact Gandhi had a dual legacy, और उनको ऐसा था कि मेरी लेगेसी को दो चला दो लोग चला सकते हैं। एक थे वल्लभ भाई पटेल, वो भी उनके साथी थे, वो तो वल्लभ भाई पटेल और गांधी दोनों सेम मदर टंग भी शेयर करते थे, Gujarati. But in spite of that Gandhi decided to choose Jawahar as his true political successor, क्योंकि जवाहर के पास जो विजन था और गांधी जी की ऐसी माननी थी कि जवाहर यंग भी है कंपेयर टू वल्लभ भाई पटेल, क्योंकि वल्लभ भाई पटेल jawaharlal nehru से उम्र में भी थोड़े ज़्यादा बड़े थे। तो मल्टीपल रीजंस के कारण वी विल सी के सक्सेसर के रूप में इनको अपॉइंट किया और इसी के कारण लेगेसी के रूप में 1940 के दौर में Nehru continue to be the focus point of the Congress. In fact Vallabh Bhai Patel भी उस टाइम पे थे, पर नेहरू अब ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर आपको मिलेंगे। खैर 1940 के अंदर वो सेकंड सत्याग्रही बने, इंडिविजुअल सत्याग्रह जो वर्धा के अंदर शुरू किए रहे थे। उसके बाद जवाहर ही थे जो क्रिप्स मिशन के साथ डिस्कशंस करते हैं। अगर आपको पता होगा क्रिप्स मिशन 1942 के अंदर आया था, स्टेफर्ड क्रिप्स उसके अध्यक्ष हुआ करते थे और इन्होंने भारत के अंदर डोमिनियन स्टेटस की मांग की थी। नेहरू उस पीरियड के अंदर कह रहे हैं कि dominion status is as dead as a door nail, है ना, कि आप जो डोमिनियन स्टेटस दे रहे हो ये तो इक्विवेलेंट टू एक खिल्ली के समान है और आपने एक बार दरवाजे के अंदर खिल्ली मार दी, वो खिल्ली का आप फिर से उपयोग नहीं कर सकते, वही रियलिटी है। तो इस दृष्टिकोण से नेहरू की योगदान और नेहरू की कंट्रीब्यूशन के रूप में हमको ये भी चीज़ें देखने को मिली कि वो कहते हैं कि हम नहीं करेंगे। इनफैक्ट क्रिप्स मिशन के साथ डिस्कशन में भी नेहरू ही थे। खैर नेहरू 1942 के बाद एक्टिव नहीं हो पाए तीन साल तक, क्योंकि अगस्त 1942 में जब जैसे ही क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ तो तीन साल तक नेहरू जी को भी जेल में डाल दिया गया था। इनफैक्ट इस दौर के अंदर ही नेहरू वी विल फाइंड कि अपनी बायोग्राफी और अपने अनुभव को लिखने की कोशिश करेंगे डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक बुक के अंदर। आपको पता होगा कि भारत एक खोज, जिनके नाम की ये बुक है या डिस्कवरी ऑफ इंडिया नाम की बुक है, ये नेहरू बेसिकली जेल के टेन्योर्स में लिखा करते थे। Very good author. In fact he also started publishing a one more newspaper called as National Herald. ये नेशनल हेराल्ड आज की तारीख में काफ़ी चर्चा के अंदर भी है। ये भी 1930s के समय पे उन्होंने पब्लिश करना शुरू किया था to give his view and opinion about what needs to be done and what should be the future of this country, और basically socio political awareness, economic awareness करने की कोशिश कर रहे थे। अब आप देखिए कि 1945 में, 1945 में वी विल फाइंड कि वेवल का प्लान जब आया तो वेवल के प्लान के बाद Nehru ji we will see कि शिमला की जो कॉन्फ्रेंस होती है, ये शिमला कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करने के लिए छोड़े गए। कांग्रेस के और भी लीडर्स को छोड़ा गया था और ये सब के सब दिग्गज पहुँचे वहाँ डिस्कशंस करने के लिए। खैर शिमला कॉन्फ्रेंस तो फेल हो गई, पर Nehru's legacy continue to live. In fact Nehru 1946 में बड़े एक्टिव हुए तीन मुद्दों को लेके। 1946 के अंदर एक म्यूटिनी हुई थी जिसे हम लोग कहते हैं R I N mutiny, Royal Indian Navy की म्यूटिनी है। बड़ा सिग्निफिकेंट पार्ट था इंडियन हिस्ट्री को लेके। इनफैक्ट वो ब्रिटिश आर्मी के अंदर एक ऐसी बगावत थी जिसने फोर्स किया ब्रिटिश को भारत छोड़ने के लिए। इसके ऊपर मैंने एक लेसन लिया हुआ है, यहाँ यही चैनल के ऊपर कभी समय मिले तो देखिएगा।
जहां मैंने बात की है कि how the British army played a dual role. It was in the form of freedom fighter and it was also in the form of an empire builder, है ना। तो इनिशियली ब्रिटिश इंडियन आर्मी जो है वो एम्पायर बिल्डिंग में ब्रिटिश को हेल्प कर रही थी। यही ब्रिटिश इंडियन आर्मी कुछ सालों के बाद फ्रीडम फाइटर के रूप में निकल के आएगी। आरआईएन म्यूटिनी भारत की नौसेना म्यूटिनी थी जिसने ब्रिटिश साम्राज्य को हिला दिया था पूरी तरह से। और ये आरआईएन म्यूटिनी मूलतः से हुई थी because of Red Fort trials. तीन भारतीयों को पकड़ के इंडियन नेशनल आर्मी के जो सैनिक थे उनको कोर्ट मार्शल करने की कोशिश की जा रही थी बाय वेवल एडमिनिस्ट्रेशन। उस टाइम पे तात्कालिक वाइसरॉय था लॉर्ड वेवल। और ये वेवल एडमिनिस्ट्रेशन ने जब तीन भारतीयों को पकड़ा था जो इंडियन नेशनल आर्मी के सैनिक थे, सुभाष चंद्र बोस के साथ जुड़े हुए थे, कैप्टन शाहनवाज खान, गुरबख्श सिंह ढिल्लों, प्रेम कुमार सहगल, इनके सामने कांग्रेस ने एक पूरा पूरा बैटरी ऑफ लॉयर्स क्रिएट किया था। ये बैटरी ऑफ लॉयर्स में jawaharlal nehru सबसे प्रोमिनेंट मेंबर के रूप में आपको देखने को मिलेंगे, जिन्होंने ये तीन व्यक्ति या तीन इंडिविजुअल जो हमारे भारतीय राष्ट्रवादी लोग थे, जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी के सैनिक थे, जिन्होंने बगावत करके ब्रिटिश इंडियन आर्मी के सामने ही आवाज उठाया था और आवाज उठाने के बाद over a period of time Subhash Babu की हेल्प करने की कोशिश की in the formation of Indian National Army, उनके कोर्ट मार्शल को रोकने की कोशिश की गई। इनफैक्ट इतनी हालत खराब हो गई थी कि नेहरू जी की दलीलें सुन के जो तात्कालिक जो जज था वो भी हक्का पक्का रह गया। बाय द वे, इनकी पूरी की पूरी कोर्ट मार्शल की प्रक्रिया को एडमिनिस्टर कर रहे थे करियप्पा साहब, वही करियप्पा साहब, के एम करियप्पा साहब, फील्ड मार्शल करियप्पा, जो आज़ादी के बाद इंडियन आर्मी के चीफ भी बनते हैं और फिर फील्ड मार्शल की भी उनको उपाधि दी गई थी। करियप्पा साहब लिखते हैं कि इनकी दलीलें और इनकी जो आर्ग्यूमेंट्स थी और जो बाहर का माहौल था उसको देख के ब्रिटिश हुकूमत काफ़ी डर भी गई होती है सर। खैर बात आगे चली, 1946 के अंदर कैबिनेट मिशन आया। इनफैक्ट कैबिनेट मिशन के अंदर जब डिस्कशन हो रहा था तो कैबिनेट मिशन में डिस्कशन में भी वी विल फाइंड कि नेहरू ही थे जो चीफ एडमिनिस्ट्रेटर और मैं कहूँगा कि एक प्रकार से नेगोशिएटर थे ऑन बिहाफ ऑफ कांग्रेस कि क्या करना है क्या नहीं करना है, कैसे आगे चला नहीं है। क्योंकि कैबिनेट मिशन ने भारत के अंदर एक इंटरिम फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात की थी, तो 1946 के अंदर वी विल सी कि जब अक्टूबर 1946 के अंदर भारत में एक इंटरिम गवर्नमेंट बनी जो वाइसरॉय के अंडर में हुआ करती थी, उसके मुखिया के रूप में भी नेहरू ही थे। वी विल फाइंड कि उन्होंने ही भारत की संवैधानिक सभा के अंदर जो नींव रखी है उसकी भी आपको शुरुआत मिलेगी। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन, एक ऐसा रिजोल्यूशन जहां से ही हमारा संविधान का फाउंडेशन रखा गया है। इस तरह से नेहरू जी 1946 तक आते आते उनकी जो योगदान है नेशनल मूवमेंट के अंदर देने की कोशिश करेंगे। अब आप समझिए कि 46-47 का दौर बड़ा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसके लिए है क्योंकि 46-47 के दौर के अंदर Jawaharlal Nehru, we will simultaneously see this part कि प्रिंसली स्टेट को लेकर भी बड़े चिंतित थे।
अब 1947 के अंदर जो रजवाड़े थे उसका मुद्दा तो वल्लभ भाई पटेल ट्रीट कर ही रहे थे, अपने हिसाब से डील कर ही रहे थे। नेहरू ने भी उस पीरियड में घोषणा की थी और नेहरू ने उस पीरियड में बड़ा सिग्निफिकेंटली कहा था कि ऐसा कोई भी रजवाड़ा अगर भारत की संवैधानिक सभा नहीं जोड़ने की कोशिश कर रहा है या वो मना कर रहा है कि हम नहीं जुड़ेंगे, तो नेहरू ने कहा था कि हम आपको एनिमी स्टेट के रूप में स्टेटस देंगे, हम आपको गद्दार स्टेट के रूप में घोषित करेंगे और हम आपको हम आपको ब्लेम करेंगे कि देखो आप भारत के अंदर नहीं जुड़ रहे हो, we have got every authority to take you within the Union of India. You can imagine कि ये कहानी थी नेहरू जी के पॉइंट ऑफ व्यू से। खैर बात आगे चली, 15 अगस्त 1947 का दिन, अगर आपको पता होगा तो नेहरू जी 14 और 15 अगस्त की रात को, है ना, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी की एक बहुत ही फेमस स्पीच देते हैं। इंटरनेट के ऊपर वो स्पीच अवेलेबल है, कभी समय मिले तो सुनिएगा कि long years ago we made a tryst with destiny और long a nation so long suppressed find utterance. Okay, कि हमने कई साल पहले, है ना, नसीब के साथ एक डेट प्लान की थी, है ना। ट्रिस्ट विद डेस्टिनी का मतलब क्या है कि वी प्लान अ डेट हमारी डेस्टिनी के साथ सर, है ना। ट्रिस्ट का मतलब ये होता है। और एक ऐसा राष्ट्र जिसको सदियों से सप्रे-, सप्रेस किया गया, उसको फाइनली मौका मिला बोलने का, और वहाँ से ही भारत की आधुनिक राज्य के रूप में उसको शेप अप करने की कोशिश की गई। इस शेप अप के अंतर्गत नेहरू भारत की संवैधानिक सभा के सदस्य भी रहे, भारत के इंटरिम प्राइम मिनिस्टर के रूप में भी कार्य करते रहे और भारत को रीऑर्गेनाइजेशन करने का भी काम करेंगे। अब देखिए कि कहानी यहाँ से शुरू होगी और 1947 से 1964 के बीच में नेहरू जी का जो आगे का योगदान है वो कैसा रहा, अब उसके ऊपर चर्चा करने की कोशिश करते हैं कि what has been the further contribution of Jawaharlal Nehru in the post independence India. तो दोस्तों नेहरू जी का कंट्रीब्यूशन आज़ादी के बाद बड़ा सिग्निफिकेंट रहा है, बड़ा इंटरेस्टिंग रहा है, क्योंकि 1947 से 64 के बीच में एक ऐसे प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने इस देश की दूरी संचार या एक मैं कहूँगा कि बागडोर संभाली थी, जहाँ वी विल सी कि ब्रिटिश रूल की लेगेसी ने इंडिया को पूरी तरह से तोड़ दिया था। आप देखिए भारत में डेमोक्रेसी की एक बहुत बड़ी चैलेंज हुआ करती थी। उस टाइम पे भारत के अंदर माइग्रेशन हुआ था, सैकड़ों लाखों की संख्या के अंदर रेफ्यूजीज आए थे, कुछ लोग यहाँ से माइग्रेट होके गए भी थे। इस दौर के अंदर भारत में संविधान बनाना था, उस दौर में रजवाड़ों का इंटीग्रेशन करना था प्रिंसली स्टेट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स अभी भी मना कर रहे थे। आपको भी पता है जूनागढ़ है, कश्मीर है, हैदराबाद है, तीन बड़े प्रोमिनेंट स्टेट्स निकल के आए। हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि भारत को इकोनॉमिकली एडवांस करना है। एक हमने कैपिटलिज्म के थ्रू एक मॉडल ब्रिटिश ने भारत के ऊपर इंप्लीमेंट किया था। इस मॉडल के थ्रू भारत की अर्थव्यवस्था यानी कि भारत की इकोनॉमी को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया गया। It was completely destroyed and decimated by the British. तो उसको भी लेगेसी के रूप में एक रिवाइव करने की आवश्यकता थी।
लाइफ एक्सपेक्टेंसी 35 साल के आसपास है। भारत के अंदर उस पीरियड में टोटल लिटरेसी रेट 14 या 15 परसेंट के आसपास हुआ करता था। ओवरऑल एजुकेशन की स्टेटस और हेल्थ की स्टेटस देखोगे तो खस्ते हाल होके बैठी हुई है। ग्रेजुएट्स की संख्या आपको हज़ारों की बात नहीं मिल जाएगी। मेडिकल, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी का जो अभ्यास था वो आपको भारत के अंदर नहीं होता हुआ देखने को मिल रहा है। ये वो भी दौर है जहां भारत की इकोनॉमी और इंडस्ट्रियलाइजेशन का पूरा मॉडल है वो फेल हो चुका है, क्योंकि ब्रिटिश ने भारत में इंडस्ट्रीज नहीं लगवाने दी। जहां लगी भी थी तो वो भी लिमिटेड डेवलपमेंट आपको मिलता है, जैसे बॉम्बे है, कलकत्ता है, अहमदाबाद के अंदर टेक्सटाइल मिल्स थी, चेन्नई थी, पर बड़े अर्बन सेंटर्स को छोड़ के कुछ नहीं था। एग्रीकल्चर के अंदर ज़मींदारी सिस्टम हमें देखने को मिलती है, एक ऐसी ज़मींदारी सिस्टम जहां वी विल सी कि एक ज़मींदार किसान का शोषण कर रहा है, लैंड रिफॉर्म्स नहीं था, फ्रेगमेंटेशन ऑफ लैंड मिलता है। भारत के अंदर जाति प्रथा का एक बहुत बड़ा दूषण जो कास्ट और सोशल डिस्क्रिमिनेशन हमको यहाँ से मिल रहा है। भारत के अंदर जो माइनॉरिटी क्लासेस थे उनके लिए भी चिंता करनी थी। भारत को दुनिया के नक्शे के अंदर भी दिखाना था और भारत को नेविगेट करवाना था with reference to the cold war politics. क्यों? क्योंकि ये वो दौर है जहां अमेरिका और सोवियत संघ यानी कि जो यूएसएसआर करके एक कंट्री हुआ करता था, mixture of almost 15 countries together, इनके बीच में एक शीत युद्ध चल रहा था। ये शीत युद्ध की प्रॉक्सीज पूरे दुनिया के अंदर खेली जा रही थी। कोरिया में लड़ाई हुई, वी विल फाइंड कि अफ्रीका के अंदर लड़ाइयाँ हो रही है, वियतनाम के अंदर लड़ाई हो रही है, कम्युनिज्म वर्सेस कैपिटलिज्म को लेकर कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। तो नेहरू को ये भी चिंता थी कि India should not be the theatre of cold war, है ना, भारत कोल्ड वॉर के थिएटर के रूप में नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम लोग थिएटर ऑफ कोल्ड वॉर बन गए तो फिर हमारी जो विकास है वो नहीं होगी। पाकिस्तान के साथ कश्मीर के मुद्दे को लेके भी आवाज़ उठानी थी और उसको लेके युद्ध को भी अवॉइड करना था। बड़ी इंटरेस्टिंग लेगेसी आपको मिलेगी। तो एक देश के प्रधानमंत्री के होते हुए, और वो भी ऐसे प्रधानमंत्री जो काइंड ऑफ नॉन इलेक्टेड थे। नॉन इलेक्टेड क्यों थे? क्योंकि उस टाइम पे इलेक्शंस तो हुए थे नहीं। 1946-47 में जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर से इंटरिम गवर्नमेंट बन के आई, जो टेम्पररी गवर्नमेंट थी, उसी ने 1950-51 तक भारत के अंदर वी विल सी के शासन किया है। तो कहानी ये है कि नेहरू आज़ादी के बाद 1947 से 1964 तक प्रधानमंत्री रहे। इस पीरियड में भारत की डेमोक्रेसी को भी स्ट्रेंथन करना है, भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी और एजुकेशन का भी डेवलपमेंट करवाना है, भारत को एजुकेशन और सोशल रिफॉर्म से भी पास ऑन करना है, खास करके वी विल सी कि वुमेन की कंडीशन को आगे लेके आना, उसको लेके भी संघर्ष हो रही है। भारत की इकोनॉमी को आगे लेके जाना है, इंडस्ट्रियलाइजेशन और एक वेलफेयर स्टेट की क्रिएशन करनी है, एक ऐसा स्टेट जिसके थ्रू भविष्य के भारत की नींव रखी जाए। क्योंकि नेहरू को पता था कि आजीवन वो रहे कि ना रहे, बट लेगेसी के रूप में चीजें ऐसी चलाए, इनफैक्ट फॉरेन पॉलिसी के रूप में ये ध्यान रखा जाए कि अपने नेबर्स के प्रति एक सिस्टम को बदला जाए, चाइना को कॉन्फिडेंस में लिया जाए, और साथ ही साथ नॉन अलाइनमेंट की नीति जो मैंने बताया कोल्ड वॉर के अंदर बड़ी प्रोमिनेंट थी, और कोल्ड वॉर सेंट्रिक प्लान ये किया गया कि हम ना ही सोवियत संघ के बने ना ही हम अमेरिका के रहे, दोनों में गुट में ना जुड़ते हुए भी हम कुछ ऐसा कार्य करें जिसका लाभ भारत को मिले।
तो not joining any of the groupings but make sure कि we take the legacy out of it okay यहाँ से नेहरू जी की सेकंड डिबेट शुरू होती है पोस्ट इंडिपेंडेंस। अब आप देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी आपको यहाँ से मिलेगी कि why Nehru was chosen as the prime minister and what happened in 1946-47। तो मैंने वल्लभ भाई पटेल के वीडियो में भी ये चर्चा की थी, मैं फिर से आपको रिवाइव करवा रहा हूँ। हुआ ये कि कांग्रेस के अंदर जो प्रधानमंत्री की पोजीशन तो पहले पता नहीं थी कि कैसे बनेगी, पर 46 में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए थे और ये माना गया था कि जो अध्यक्षता कांग्रेस की करेगा वही इंटरिम गवर्नमेंट को लीड करेगा। ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में कांग्रेस की जो कॉन्स्टिट्यूशन थी, जो उनकी जो वर्किंग थी, उसमें जो प्रदेश कमिटीज है यानी कि प्रोविंशियल यूनिट्स ऑफ कांग्रेस है वो वोट करती है। इस वोटिंग में वी विल सी कि कांग्रेस की करीबन 15 में से 12 प्रोविंशियल कमिटीज ने वल्लभ भाई पटेल का नाम सजेस्ट किया था कि he should lead Congress. If he will lead Congress it is but obvious कि he should also lead the government of interim India. मतलब उस पीरियड के अंदर जब बंटवारा हो रहा था तब की बात है। नेहरू जी उस पीरियड में रेस में एक्चुअल में गायब गायब मतलब उनका नंबर कट गया था, पर it was Gandhi who actually vetoed against it. अब उसको लेके इतिहास में एक डिबेट है कि भाई ये जो वीटो किया ये सही किया या गलत किया, या गांधी जी ने ऐसा क्यों किया, वो तो गांधी जी ही जाने। पर उसके पीछे की एक लेगेसी ये थी कि पटेल उस पीरियड में बड़े बीमार हो गए थे, उनकी उम्र भी ऑलमोस्ट 70 क्रॉस हो चुकी थी। नेहरू वाज क्वाइट यंग, उनका विजन भी थोड़ा अलग था। गांधी और पटेल के बीच में आप देखोगे जैसे रिलेशंस थे उसके कंपैरिजन में नेहरू गांधी के रिलेशंस थोड़े अलग प्रकार के थे। इनफैक्ट मैंने बताया कि नेहरू जो थे उनके शागिर्द के रूप में गांधी जी ने घोषणा कर दी 1940 के दशक में ही कि मेरे बाद नेशनल मूवमेंट की लेगेसी जो कांग्रेस के अंदर से चलाएँगे वो नेहरू ही चलाएँगे और jawaharlal nehru खुद चलाएँगे। तो ये भी एक शायद तक पॉइंट हो सकता है और मल्टीपल फैक्टर्स के कारण अब most probably we will find कि Nehru was made the prime minister. In fact Nehru 1947 से 51 तक तो नॉन इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर रहे। इलेक्टेड क्यों? क्योंकि पब्लिक ने वोट नहीं किया था। पर 51 के बाद 56 और उसके बाद 62 तक आते आते, मतलब है ना, इकसठ बासठ तक हमें देखने को मिलता है नेहरू तीन दफा भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं आज़ाद भारत के, और ये प्रधानमंत्री डेमोक्रेटिक प्रोसेस के थ्रू बने थे। ये दर्शा रहा है कि नेहरू को एक चीज़ बड़ी चिंता में थी कि भारत के अंदर जो कंसोलिडेशन है और इंटीग्रेशन है उसको करना चाहिए, नहीं करेंगे तो बड़ी दिक्कत होगी सर। ओके, तो कहानी ये है कि नेहरू वी विल फाइंड कि उन्नीस सौ उनपचास पचास के दौर में ही, नाइनटीन फोर्टी नाइन फिफ्टीज़ के दौर में ही कनाडा और यूएसए विजिट करते हैं, प्लानिंग कमीशन की रचना करते हैं और उसके बाद हमें ये पता चलता है कि कहानी को आगे चलाएँगे। इनफैक्ट नेहरू के दौर में भारत के अंदर बड़ी सारी इश्यूज चल रही है 1947 में। जैसे देखोगे तो भारत की राजभाषा क्या होनी चाहिए, ऑफिशियल लैंग्वेज। ये ऑफिशियल लैंग्वेज को लेके नेहरू जी की एक बहुत बड़ी क्रिटिसिज्म हुई क्योंकि ऑफिशियल लैंग्वेज की कंट्रोवर्सी को वो ठार नहीं पाए, उसको इंदिरा गांधी ने 1965 में ख़त्म किया।
नेहरू ही थे जो लिंग्विस्टिक रिऑर्गेनाइजेशन की मना करते हैं। इनफैक्ट अगर आपको पता होगा तो कॉन्स्टिट्यूशन कमीशन या कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा अलग अलग कमिटीज की रचना की गई थी। जैसे एक था एसके धार कमीशन जिसने मना किया था कि भारत के अंदर भाषा आधारित राज्य नहीं होने चाहिए। वैसे एक और कमेटी बनी थी संवैधानिक रूप से जिसका नाम था जेवीपी कमेटी, जिन्होंने कहा कि भाई jawaharlal nehru, वल्लभ भाई पटेल, पी सीतारमैया कि भाई भाषा आधारित राज्य नहीं होने चाहिए। इनफैक्ट यही नेहरू आंध्र प्रदेश को 1953 के अंदर वी विल फाइंड कि कंसीड कराएंगे और कहेंगे कि भाई I am allowing you to become a linguistic state in India sir. ठीक है, तो ये दर्शा रहा है कि नेहरू की पॉलिसीज में अंदर काफी बड़ा फ्लिप फ्लॉप आपको मिलता है। इनफैक्ट ये आंध्र प्रदेश की स्थापना जिस तरह से हुई और पी रामालू करके एक व्यक्ति थे जिनका बेसिकली मृत्यु हो गया 60 दिन के उपवास के बाद, उनको लेके भी नेहरू की आलोचना हुई। इनफैक्ट ये नेहरू को उस पीरियड के अंदर 1955 के अंदर समझ में आ गया कि भाई मुझे भारत के अंदर जो स्टेट्स है वो भाषा आधारित करने पड़ेंगे। और यही नेहरू वी विल सी की फजल अली की अध्यक्षता में एसआरसी की रचना कराते हैं, स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, जिसके रिकमेंडेशंस के ऊपर ही भारत के अंदर जो संवैधानिक रूप से जो नए राज्य है, भाषा आधारित राज्य है, तो उसकी नींव रखी गई, उसका निर्माण किया गया। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। तो नेहरू उस पीरियड में वी विल फाइंड कि बहुत सारी चीज़ों को स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रधानमंत्री के रूप में उनको बहुत सारी चैलेंजेस आ रही थी। ये चैलेंजेस में भारत की ट्राइबल पॉलिसीज को लेके भी थी कि कैसे भारत के ट्राइबल्स का रीइंटीग्रेशन होना चाहिए। इंटरेस्टिंग नीति के रूप में नेहरू वी विल फाइंड की एक पॉलिसी लेके आते हैं जिसका नाम है ट्राइबल पंचशील। इसको कभी समय मिले तो इसके ऊपर अलग से एक सेशन लेंगे, जहां इन्होंने कहा कि भारत का जो आदिवासी या जनजातीय समूह है उसको भारतीय मेन स्ट्रीम में लाने की आवश्यकता स्टेट की है, पर उनके ऊपर कोई भी चीजें सुपर इम्पोज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जितनी सुपर इम्पोजिशन होगी उतनी कल्चरल आइडेंटिटी का लॉस होगा और अल्टीमेटली वो मेन स्ट्रीम में आने की जगह और रिएक्शनरी हो जाएंगे सर। ओके, तो इंटरेस्टिंग कहानी आपको ये भी मिलती है। वी विल ऑल्सो फाइंड कि नेहरू ही थे जिनके कार्यकाल में भारत के अंदर सैकड़ों, करीबन 30-40 लाख से ज़्यादा रेफ्यूजीज जो आए थे और जो गए थे, उनकी रीसेटलमेंट और रिहेबिटेशन का भी काम हुआ। तो प्रधानमंत्री के रूप में उनको बहुत सारी चैलेंजेस आपको देखने को मिलती थी। ये चैलेंजेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत लोगों का ये मानना था कि आज़ाद भारत कभी भी डेमोक्रेटाइज नहीं हो पाएगा। पर we if you see in the greater sense, अगर आप इसको ग्रेटर सेंस में देखने की कोशिश करोगे तो एक चीज़ हमें नेहरू की लेगेसी के रूप में देखने को मिली और वो थी डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ इंडिया। और डेमोक्रेटाइजेशन क्यों? क्योंकि नेहरू चाहते थे कि भारत में लोकशाही रहे। एक्चुअली क्या हुआ कि नेहरू पहले से ही, मैंने कहा कि लोकशाही के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े चिंतित थे और उनकी अपने फादर के साथ जिस प्रकार के संवाद हुए, उनकी गांधी जी के साथ जिस प्रकार से संवाद हुए, उनके विरोध करते रहे थ्रू आउट, ये सब चीज़ें नेहरू के जीवन में बहुत ही इंपॉर्टेंट बन गई थी। और बेसिकली इसके कारण ही जब भारत देश आज़ाद हुआ, संविधान जब लिखा गया, तो पहली लोकसभा की जब चुनाव की गई तो उसमें आपको धांधलीबाजी नहीं देखने को मिली। आप देखिए कि तीन दफ़ा भारत के आज़ादी के बाद वो प्रधानमंत्री बने और ये प्रधानमंत्री डेमोक्रेटिक प्रोसेस के थ्रू बन के आए हैं। इनफैक्ट भारत के अंदर इलेक्शन कमीशन जैसी बॉडी जैसी रचना की उसकी स्थापना करना, and we will come to know कि 1947 के अंदर वो नॉमिनेटेड गवर्नमेंट का पार्ट थे, मैंने बताया इंटरिम गवर्नमेंट हुआ करती थी, तो एक बड़ी प्रोमिनेंट पार्ट है। आप सोचिए कि हमारा पड़ोसी मुल्क है जो हमारे साथ ही बंटवारे के साथ उसको भी ट्रांसफ़र ऑफ पावर मिलती है, पर क्या आज के तारीख में वहाँ कोई भी प्रधानमंत्री इलेक्टेड फाइव इयर्स कंप्लीट कर पाया है? आप देख लीजिए सर, है ना, 1947 से लेके आज के 2023 तक। तो नेहरू थे जो इन्होंने एक प्रोसेस को इनिशिएट किया। उन्होंने कहा कि नहीं, देखिए पाँच साल की टर्म है, इलेक्शन कमीशन चुनाव कराएगा और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि भाई we should have a five year term, we should make sure कि we should conduct general elections every year sir, ठीक है। तो जनरल इलेक्शंस की जो प्रथा है, जिस तरह से वी विल फाइंड कि जो लेगेसी के रूप में शुरू करवाई गई थी, क्योंकि देखो पहले लीडर के ऊपर ही सब कुछ होता है। अगर पहला लीडर ही कुछ गफला कर दे या पहला लीडर ही कुछ चीज़ें खराब कर दे तो अल्टीमेटली आपकी डेमोक्रेसी खत्म हो जाएगी। नेहरू का ये मानना था कि देखो we should start the process, है ना, ये धीरे धीरे इवॉल्व होगा और भारत में यही हुआ। ये प्रोसेस ग्रेजुअल पीरियड के अंदर इवॉल्व भी होता है सर, ओके। तो काफ़ी लोगों ने कहा कि भाई देखो डिक्टेटरशिप जैसे सिस्टम बहुत ठीक रहेगी इंडिया के लिए, पर नेहरू ने मना कर दिया। इनफैक्ट नेहरू उस पीरियड के अंदर कम्युनलिज्म के सामने भी लड़े हैं, क्योंकि इलेक्शन के अंदर बंटवारे का मुद्दा बहुत चर्चा में आया। नेहरू ने कहा कि भाई देखो हम कम्युनल फोर्सेस का साथ नहीं दे सकते हैं, कब तक हम देंगे। इनफैक्ट नेहरू जब पहला चुनाव लड़ रहे थे, आप समझने की कोशिश करिए कि पटेल की मृत्यु हो चुकी है, गांधी जी की मृत्यु हो चुकी है सर, ठीक है। Both the stalwarts of the national movement were out and they were not alive sir, ठीक है। तो ये लेगेसी के रूप में नेहरू पीएम बने, उसमें भी कोई गलत आपको नहीं मिलेगी, वो पटेल 1950 में उनकी मृत्यु हो गई, गांधी 1948 में ही ही पास्ड अवे सर, है ना, नाथूराम गोडसे ने गोली मार दी। तो लेगेसी के रूप में एक यूथ फेस था जिनको लेगेसी पता थी कि क्या करना है, कैसे चलाना है। सो, उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि डेमोक्रेसी को नर्चर किया जाए, पॉलिटिकल पार्टीज को ग्रो किया जाए, इंडिया को एक कॉन्स्टिट्यूशनल सेटअप के थ्रू गवर्न किया जाए। और Nehru believed into this part. उनकी बिलीफ सिस्टम ने ही भारत के अंदर एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी की इनिशिएशन की। आप देखिए अटल बिहारी वाजपेयी का नेहरू जी के साथ जो पहला संवाद था वो यहाँ से तो शुरू हुआ था। तो अटल बिहारी वाजपेयी एक दफ़ा कहते हैं कि मैं संसद के आ, अंदर सबसे पीछे की रो में बैठा करता था, क्योंकि वो सेकंड लोकसभा के अंदर चुनाव लड़के आए थे। एंड वी विल फाइंड कि जब लड़के आए तो आ, उनको पहली बार बोलने का मौका मिला और वाजपेयी साहब ने जब बोला तो उसके बाद नेहरू जी उनके पास गए और कहा कि यंग मैन, आपको भारत का बहुत ही उजला भविष्य देखना है। सादी भाषा में आप देखिए तो Nehru ji had realised the potential what Atal Bihari Vajpayee was speaking about and he indirectly saw this part. तो आप आप समझ सकते हो कि नेहरू जी की इम्प्लीकेशंस, उनकी इम्पैक्ट कहाँ से कहाँ तक आपको मिलती है सर, ठीक है। तो उनको ये चीज़ पहले से पता थी कि देखो भारत के अंदर इलेक्शंस को नॉर्मेटिव रूप में हमको उसको बनाना है, हर पाँच साल में कंडक्ट होने ही चाहिए। हाँ, हम कोई भी आधार बना के ये नहीं कह सकते हैं कि इलेक्शंस नहीं करवाएंगे। अगर पहले इलेक्शंस नहीं होते, दूसरे इलेक्शंस नहीं होते, तीसरे इलेक्शन नहीं होते तो क्या होता सर, ठीक है। भारत में कैबिनेट सिस्टम की स्थापना करना, प्राइम मिनिस्टर को फर्स्ट अमोंग इक्वल्स के रूप में, आप देखिए इनकी वल्लभ भाई के साथ बहुत बातों के अंदर मतभेद होते रहे और ये मतभेद में यही बात चलती रही कि भाई प्राइम मिनिस्टर कौन है। तो वी विल फाइंड कि नेहरू जी और वल्लभ भाई, वल्लभ भाई ने बड़ा क्लियर कट कहा कि भाई देखो prime minister is first among equals and you have to accept our opinions as well, and that is one of the reasons Nehru had to go, uh, like no following the whims and decisions of the cabinet system as well sir, ठीक है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी आपको मिलती रहती है। सिविल लिबर्टीज को इन्होंने पुश किया। In fact he wanted to make sure कि जो प्रेस है उसका भी डेवलपमेंट हो, जुडिशरी एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में रहे। तो बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी मिलेगी। और नेता के रूप में उनको एक चीज़ बड़ी चिंता में थी कि मुझे पब्लिक के साथ बात करनी है, पब्लिक के साथ कांटेक्ट में रहना है, क्योंकि अगर जनता के साथ कांटेक्ट में नहीं रहूंगा तो क्या होगा सर, ठीक है। सो ही रेगुलरली टूर्ड, इनफैक्ट है ना, he wanted to listen to the people around कि भाई मुझे आपकी बातें सुननी है, आप क्या कह रहे हो, आप क्या नहीं कर रहे हो। इनफैक्ट नेहरू उस पीरियड में 1950s और 60s के दौर में प्राइम, भारत के प्राइम मिनिस्टर होते हुए he was also writing letters to the chief ministers, है ना। तो इंटरेस्टिंग कहानी आपको मिल रही वो है letters to the chief ministers, है ना। Letters to the chief ministers का मतलब यह है कि नेहरू उस पीरियड के अंदर भी भारत के जितने भी राज्य के मुख्यमंत्री थे उनको लेटर लिख के उनके साथ संवाद करना चाहते थे, उनके साथ उनको विजन दिया था कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो ओवरऑल भारत में डेमोक्रेटाइजेशन की जो शुरुआत है या डेमोक्रेटाइजेशन का जो फाउंडेशन है, ऐसे तो no doubt Indian national movement नहीं रखा था, पर हो सकता है कि कोई नेता आके लेने की कोशिश कर सकता था। नेहरू ने बेसिकली एक लेगेसी के रूप में उसको कंटिन्यू रखा और शायद तक इसी के कारण भारत के अंदर डेमोक्रेसी इंडिजिनाइज हो पाई आज़ादी के बाद। या वी विल सी कि कोई डिक्टेटोरियल पावर आ जाता सत्ता के ऊपर, ऐसा हो सकता है कोई भी व्यक्ति आ जाए, जैसे वहाँ या आर्मी ने कैप्चर कर दिया तो क्या होता सर, ठीक है। इनफैक्ट नेहरू ने सिविलियन गवर्नमेंट और आर्मी के बीच में बड़े कॉर्डियल रिलेशंस को मेंटेन करवाया और इस तरह से भी हमें देखने को मिलता है कि आर्म्ड फोर्सेस की अपनी लेगेसी, अपनी इंस्टीट्यूशन सेटअप और सिविलियन गवर्नमेंट की अपनी महत्वता, ये दोनों को इन्होंने बैलेंस करने की कोशिश की। खैर उसके बावजूद भी विल फाइंड कि नेहरू को काफ़ी बार क्रिटिसाइज भी किया गया इसी दौर में। जैसे केरला में उन्नीस सौ कम्युनिस्ट सरकार के ऊपर उन्होंने तीन सौ छप्पन यूज़ किया था। हमें ये भी पता चला कि नेहरू जी लैंड रिफॉर्म्स करने की कोशिश कर रहे थे। ये लैंड रिफॉर्म्स करने के चक्कर में इन्होंने राइट टू प्रॉपर्टी को ही बेसिकली हटवाने की कोशिश की, क्योंकि लैंड रिफॉर्म्स पूरी तरह से फेल हो गया था जब आपको पहला प्लान पता होगा तो थोड़ा बहुत सा, ठीक है। इनफैक्ट इस दौर में इन्होंने जब नाइन्थ शेड्यूल को लागू किया तो एग्जीक्यूटिव वर्सेस जुडिशरी का भी मैटर आया कि एग्जीक्यूटिव कितना बड़ा है, क्या वो जुडिशरी वी विल फाइंड की क्या उसको ओवररूल नहीं कर सकती है। जैसे आज की तारीख में अंदर सुप्रीम कोर्ट के लेके मैटर हुए तो नेहरू के पीरियड में ही हमको शंकरी प्रसाद का केस देखने को मिल जाता है, Over a period of time हमें लैंड रिफॉर्म्स को लेके बहुत सारे मुद्दे निकल के आए। नाइन स्केड्यूल का मिसयूज होते हुए बहुत बार देखने को मिला। इनफैक्ट कैबिनेट सिस्टम के अंदर भी नेहरू जी की काफ़ी बारी आलोचना हुई, क्योंकि कैबिनेट सिस्टम के अंतर्गत उनके ही अपने कैबिनेट कलीग्स के साथ फिर काफ़ी बार मतभेद भी हो गए सर, ठीक है। जैसे बाबा साहेब आम्बेडकर हुआ करते थे, आम्बेडकर के साथ हिंदू कोड बिल को लेके इनके काफ़ी बार मतभेद हुए और finally we will come to know कि Baba Saheb had to resign from the Nehruvian cabinet कि भाई देखो यार आप अपना करिए तो मैं भी अपना करता हूँ। पर ओवरऑल स्थिति के हिसाब से नेहरू को हम लोग ज़रूर से याद रखेंगे कि एक strong democratic setup, parliamentary institutions की स्थापना करवाना। इनफैक्ट ये जो पार्लियामेंट्री इंस्टीट्यूशन में ये जो जीरो आवर जैसा कंसेप्ट आपको पता होगा, ये सब उसी पीरियड के अंदर इनिशिएट लेके है ना। आप देखिए कन्वेंशंस बहुत मैटर करते हैं कस्टम्स के रूप में, जो प्रथाएं निकल के आ रही थी, तो उन सब का भी यूज वी विल फाइंड कि नेहरू जी के द्वारा किया गया और इस तरह से भारत में डेमोक्रेसी को ऊपर से लेके नीचे तक लागू किया। नीचे क्यों? क्योंकि पंचायती राज की बात करेंगे तो पंचायती राज में सीडीपी की स्थापना की गई, community development programme. You might be aware about this part, है ना, कि नेहरू के समय पे पंचायती राज को कॉन्स्टिट्यूशनल सेटअप नहीं दिया गया था। कॉन्स्टिट्यूशनल सेटअप तो राजीव गांधी के कार्यकाल के अंदर आपको मिलता है सर, ठीक है। But it was Jawaharlal Nehru who wanted to make sure कि भारत में पंचायतों का उदय हो और इसके लिए ग्रामीण विकास को लेकर बड़े चिंतित रहे थे, क्योंकि गांधी जी ने भी कहा था कि India lives in its villages and he wanted to establish a welfare politics और welfare state in the village system as well. और इसके लिए ग्रामीण विस्तारों में खेती का विकास हो, हेल्थ एजुकेशन का डेवलपमेंट हो, इसके लिए पंचायती राज की नींव रखी गई थी। खैर सक्सेसफुल नहीं हुआ। लेटर ऑन फिर नेहरू जी के कार्यकाल में ही बलवंत राय मेहता कमेटी बनती है। ये बलवंत राय मेहता कमेटी ने ऑर्गेनाइजेशनली पंचायती राज का और डेवलपमेंट किया। इनफैक्ट डिसेंट्रलाइजेशन हम लोग कह सकते हैं इन द पॉलिटिकल सिस्टम. खैर ये डिसेंट्रलाइजेशन कितना सक्सेसफुल रहा वो नेहरू जी के बेसिकली आउटकम के रूप में हमें आगे देखने को मिलता रहेगा। इसके सिवा Nehru was also we can say a person जो एडमिनिस्ट्रेशन को लेके वी विल फाइंड कि काफ़ी सारी जगह के ऊपर हमें क्रिटिसिज्म आपको मिलती है। अब ये क्यों मिली थी उसके पीछे का कारण देखिए सर, ठीक है। तो Nehru was against the ICS, Indian civil services, अगर आपको पता होगा सर, ठीक है। अ, पटेल ने उसका नाम बदल के और उसकी लेगेसी को, उसके कैरेक्टर को बदल के आईएएस करने की कोशिश की। प्रॉब्लम ये हुआ कि पटेल आईएएस कर तो गए, पर नेहरू बीइंग द चीफ है ना, अल्टीमेटली वो कैबिनेट सेक्रेटरिएट या काइंड ऑफ आप देखोगे तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के थ्रू सब कुछ जो चला रहे थे। खैर पीएमओ के ऑफिस बाद में बनी, बट जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो स्ट्रक्चर होना चाहिए उसके ऊपर जिस प्रकार की ए, एक प्रकार की रस्टिंग हो जाती है, करप्शन के आरोप लगते हैं, एजेंट्स ऑफ चेंज के रूप में जो आईएएस को काम करना चाहिए सर, ठीक है, वो बेसिकली नेहरू उसको क्रिटिसाइज करते हैं। नेहरू का ये मानना था कि भाई देखो आईसीएस तो बड़ी स्लो मूविंग है और वो तो काम नहीं कर पा रही है। जब आईएएस बना भी सही तो over a period of time जो एटीट्यूड ऑफ ब्यूरोक्रेसी है, ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो करप्शन की आरोप उस पीरियड के अंदर भी लगे थे, उसको बेसिकली नेहरू चेंज नहीं कर पाए। बट उसके बावजूद भी ओवरऑल कंट्रीब्यूशन नेहरू का एजुकेशन में और बाकी सारी वस्तुओं में आपको बहुत देखने को मिलता है। आप समझिए कि 1950 के दौर में जब भारत आज़ाद हुआ तो hardly 15 to 16 percent of population was literate sir, ठीक है, मतलब 85% of population was illiterate sir. Can you imagine this part? Nehru ही थे जो ये प्लान कर रहे हैं कि कुछ काम कर सकते हैं और इसी के कारण करीबन 1960s तक आते आते वी विल फाइंड कि more and more number of people started coming out from colleges. जैसे तीन लाख से ज़्यादा विद्यार्थी स्कूल से निकल के आए, प्राइमरी एजुकेशन और हायर सेकेंडरी एजुकेशन के लिए फिर फंडिंग देने की शुरुआत होती है। स्टेट गवर्नमेंट को उन्होंने स्पेशली लिखा उस दौर के अंदर भी कि भाई देखो आप अपना खर्चा कम करो पर ऐसी जगह पे ना करो जहाँ शिक्षा के अंदर प्रॉब्लम आ रही हो। इनफैक्ट नेहरू 1961 के अंदर ये चीज़ को भी इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश करेंगे अंदर डीपीएसपी, जो कह रहे हैं कि भाई देखो हमें फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देना चाहिए to all the children with respect to the age of 14 sir, okay. तो काफ़ी सारा कार्य कर रहे हैं और इसका परिणाम 1964 में मिला भी सही, जहां ढाई हजार से ज़्यादा बेसिकली अगर आप समझने की कोशिश करें कॉलेजेस की स्थापना की गई थी। एंड हमें ये पता चलता है कि ओवरऑल स्टूडेंट्स की जो संख्या है वो भी बढ़ी है। इनफैक्ट नेहरू बड़े सिग्निफिकेंटली एक चीज़ में मानते थे, वो थी साइंस एंड टेक्नोलॉजी का प्रोग्रेस। आप देखिए कि भारत में जब इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी थी तो नेहरू ही थे जिन्होंने इस पीरियड में आज़ादी के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर को पुश किया। उनका ये मानना था कि साइंस के थ्रू ही हम लोग चलेंगे और इसके कारण इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को वो पुश करते हैं। भाखरा और नंगल, बेसिकली ये भाखरा नंगल जो प्रोजेक्ट है उसको डैम के रूप में वहां पे परिवर्तित किया जाता है और कहा जाता है कि they are the temples of modern India. You might be aware about this part कि नेहरू कह रहे हैं कि भाई ये तो टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया बनेंगे, ये भविष्य के भारत के मंदिर के समान है जिसके थ्रू हम लोग बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इनफैक्ट साइंस के पॉइंट ऑफ से बड़े इनकी इंटरेस्टिंग कहानी मिलती है। इंडियन साइंस कांग्रेस, अगर आपको पता होगा, जगदीश चंद्र बोस के द्वारा स्थापना की गई थी। बंगाल के साइंटिस्ट थे, बड़े बड़े फिजिसिस्ट। आईएससी की वो इन्होंने एड्रेस किया था 1938 में। अब खुद तो बेसिकली लॉयर हुआ करते थे, but he had great interest in science as well and he wanted to use science for the welfare and humanity and overall development of this country. In fact Bharat की आज़ादी के बाद जो स्पेस रिसर्च है और उसके ऊपर जो काम करने वाली संस्था है पीआरएल की स्थापना, वो भी उन्हीं के समय पे हुई। CSIR, council for scientific and industrial research, आज के तारीख में भी बॉडी चल रही है, वो भी इनके ही हो गई थी पहले, पर नेहरू ने ही उसको लेगेसी के रूप में चलाया। भारत में साइंटिफिक एजुकेशन का डेवलपमेंट और टेक्नोलॉजिकल एजुकेशन का डेवलपमेंट हो, इसके लिए आईआईटीज की फाउंडेशन भी इसी दौरे में हुई। आप समझने की कोशिश करिए कि भारत, ब्रिटिश तो कुछ छोड़ के नहीं गए, गिन के आपको दो तीन इंजीनियरिंग कॉलेज या दस इंजीनियरिंग कॉलेज मिलेगी, पाँच छः मेडिकल कॉलेज मिलेगी बड़ी वाली, बाकी कुछ नहीं था। लोग पढ़ाई के लिए लंदन जाया करते थे और लंदन जाके भी विल फाइंड कि लिमिटेड एजुकेशन ही मिलता था। तो ये नेहरू की ही लेगेसी है, it was the legacy of Nehru only and Jawaharlal Nehru only, where we will come to know कि more and more of education was given and the IITs were formed. Okay, IITs आज की तारीख के अंदर आप देखिए कि आईआईटी से पास आउट जितने भी टॉप मोस्ट इंजीनियर्स है या जो भी वहाँ के जो टेक्नोक्रेट्स है, वर्ल्ड की बड़ी बड़ी कंपनीज को लीड कर रहे हैं, पर ये नेहरू की विजन थी सर। ओके, भारत में ही साइंटिफिक पॉलिसी को लेकर रेजोल्यूशन पास करना और कहा गया कि भाई देखो हमें फंडिंग बढ़ाना पड़ेगा। तो पहले सरकार बहुत लिमिटेड फंडिंग दिया करती थी, नेहरू की रिजीम ने ही ये चीज़ बदली। इनफैक्ट नाइनटीन सिक्सटीज़ में आईआईएम्स की स्थापना भी नेहरू के समय पे हुई। तो यू कैन इमेजिन कि द फाउंडेशन, जो आधुनिकता का फाउंडेशन है तकनीकी व्यवस्था के अंदर, वो भी नेहरू के समय पे हुआ। इसी कंटिन्यूएशन में वी विल फाइंड कि भारत के अंदर एटॉमिक एनर्जी कमीशन और न्यूक्लियराइजेशन प्रोग्राम की भी फाउंडेशन नेहरू के समय पे हुई थी सर। ओके, तो we will see that department of scientific research and atomic energy commission, Homi Bhabha हमारे जो साइंटिस्ट थे, खैर लेटर ऑन एक प्लेन दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई, बड़ा षड्यंत्र वाली कहानी है, पर न्यूक्लियराइजेशन की भी नींव उन्हीं के समय पे रखी गई। खैर उसके ऊपर आगे नहीं काम कर पाए, पर एटॉमिक एनर्जी की स्थापना करना, पीसफुल न्यूक्लियर पावर का डेवलपमेंट करना, वो सब भी आपको मिलता है। और ये नेहरू ही थे जो विक्रम साराभाई से कन्विंस होके इसरो की प्रीकर्सर संस्था की स्थापना करते हैं, जिसका नाम था INCOSPAR, Indian National Committee for Space Research. यही संस्था फिर इसरो बन गई, Indian Space Research Organisation. In fact this was the first body जो स्पेस रिसर्च के लिए थी। ये भी हमको नेहरू के कार्यकाल के अंदर और उन्हीं के ही टेन्योर के अंदर आपको मिलती है। भारत को ऑटोनॉमस बनाना है, सस्टेनेबल बनाना है, टेक्नोलॉजी को डिफेंस के अंदर यूज करना है। And this is how we will find H A L was formed out, है ना, Hindustan Aeronautics Limited. You might be aware about H A L as an institution जो आज की तारीख में भारत तेजस जैसे विमान आज की तारीख में बनाया है, और डीआरडीओ जैसी संस्था हमें देखने को मिलती है जो defence research development organisation, research and development का काम करती है। ये सब कुछ हमें नेहरूवियन रिजीम के अंदर ही मिलेगा। तो नेहरू बड़े प्रखर हिमायत करता थे और उनका मानना था कि स्पेस, एटॉमिक, उसके साथ साथ हमारी डिफेंस जो भी नीड्स है उसको फुलफिल करते हुए हमें संस्थाओं का निर्माण करना चाहिए। आज देखिए, आज की तारीख के अंदर एच ए एल बड़े-बड़े डिफेंस ऑर्डर्स ले रही है, डीआरडीओ में इंडिया सेल्फ सस्टेनेबल हो रहा है। इंडिया ने वी विल सी कि प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर को साथ में रखते हुए बहुत सारे ऐसे मिसाइल्स और रॉकेट्स बनाए हैं जिसका उपयोग आज के दौर में we will come to know कि बाहर के देश भी ले रहे हैं सर। ओके, तो उसकी नींव तो कहीं ना कहीं नेहरू के द्वारा ही रखी गई थी, क्योंकि उनको पता था कि कैसे हमें देश को आगे लेके जाना है। तो कहने की बात यह है कि नेहरू जी की लेगेसी और नेहरू जी का कंट्रीब्यूशन जो है वो भारत के अलग अलग सेक्टर्स के अंदर हमें देखने को मिलेगा। यही कंटिन्यूएशन के अंतर्गत नेहरू जी को हम लोग याद रखते हैं, that is with respect to the economic part as well. अब देखिए इकोनॉमिक पार्ट के अंदर काफी लोगों ने कहा कि भाई देखो प्लानिंग मॉडल फेल हो गया, पर आप पहले दो फाइव ईयर प्लान देख लीजिए या पहले तीन फाइव ईयर प्लान देख लीजिए। India had reasonably grown from zero percent और negative growth to around five percent. पंचवर्षीय योजनाओं के अगर आप मॉडल को देखोगे तो हमें पता चलता है कि ब्रिटिश काल के अंदर हमारी जीडीपी जीरो थी। लोग क्रिटिसिज्म करते हैं कि इंडिया ने क्यों प्लानिंग अपनाया, वाई इंडिया एडॉप्टेड प्लानिंग। अरे प्लानिंग नहीं अपनाते, कमांड इकोनॉमी नहीं अपनाते तो क्या कैपिटलिस्टिक मॉडल को अपनाते? एक ऐसी व्यवस्था जहां बाजार सब कुछ डोमिनेट करता है और प्राइवेट सेक्टर ही आके कहेगा कि मेरे हिसाब से आपको चीजें चलानी है तो कैसे चलेगा? हमको एक इंक्लूसिव स्टेट बनाना है, वेलफेयर स्टेट बनाना है, पॉवर्टी रिडन पूरी पॉपुलेशन है, अकाल के ऊपर अकाल आ रहे थे। आप देखिए आज़ादी के बाद हमने कुछ सालों तक वी विल फाइंड कि गेहूं या अनाज हमने मंगवाया, पर after some years we started we stopped importing of food. ये कैसे हो पाया? It is because of the institutions and the legacy that were built up sir. Okay, तो नेहरू का ये बड़ा क्लियर कट मानना था कि देखो सोशलिज्म जो समाजवादी विचारधारा है वो पॉलिटिक्स में भी आएगी और साथों के साथों इकोनॉमी और सोसाइटी के लिए भी हेल्पफुल है। लॉन्ग टर्म के अंदर इंक्लूसिव डेवलपमेंट, सोशल स्टेबिलिटी और पॉवर्टी और अपलिफ्टमेंट ऑफ पॉपुलेशन, जहां सब गिने चुने लोग, दूर का भी व्यक्ति हो उसका विकास हम लोग करेंगे, वो इसी के थ्रू पॉसिबल था सर। गेटिंग पॉइंट? ओके, तो सोशलिज्म ही आपको अपॉर्चुनिटी देगी, सोशलिज्म ही आपको आगे लाने का मौका देगी और स्टेट के सिवा किसी और के पास पैसा भी नहीं था। So this is how the planning model was implemented. इसी पॉइंट ऑफ व्यू से वी विल सी कि नेहरू के हम लोग दृष्टिकोण से जब देखेंगे तो इनके दौरान इन्होंने प्लानिंग भी अपनाया। ये नेहरू ही थे जो उस पीरियड में सोशल वेलफेयर के साथ साथ सोशल चेंज की भी बात करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि लैंड रिफॉर्म्स को इनिशिएट किया, फाइव इयर्स प्लान को लागू किया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट पब्लिक सेक्टर के अंतर्गत किया। अब देखिए पब्लिक सेक्टर की वर्किंग को लेकर जरूर से क्रिटिसिज्म आपको मिलेगी, जहां ये कहा गया कि नेहरू जी के कार्यकाल के अंदर जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग से उनकी पर ये सवाल एफिशिएंसी का था। आप देखिए बैंकिंग का नेशनलाइजेशन भी इसी दौर में सबसे पहले हुआ। लोग कहते हैं इंदिरा गांधी ने 1969 के अंदर बैंकों को नेशनलाइज करना शुरू किया, पर ये तो आरबीआई आप देखोगे और एसबीआई देखोगे, इन दोनों बैंकों को सबसे पहले नेशनलाइज किया गया था नेहरू रेजिम के द्वारा कि भाई देखो एक ऐसी एंकर बैंक होनी चाहिए जो इंडियन इकोनॉमी को चलाए सर। ओके, आरबीआई को 49 तक आते आते और एसबीआई को भी इसी एक आध साल के अंदर ही 54 तक आते आते हमने नेशनलाइज कर दिया सर। ठीक है, तो नेहरू के समय पे ही सोशल चेंज भी आपको मिलता है, मजदूरों को लेके भी राइट्स मिलते हैं, अनटचेबिलिटी को लेके कॉन्स्टिट्यूशन में तो प्रोविजन था ही आर्टिकल 18, seventeen but we'll also see that untouchability को लॉ लेके आए। रिजर्वेशन पॉजिटिव अफर्मेशन की कहानी आपको देखने को मिलती है। जो नेहरू थे, जो आम्बेडकर की पॉलिसी को सपोर्ट करते हैं और कह रहे हैं कि भाई देखो, जो दबा कुचला वर्ग है उसको भी हम सपोर्ट करेंगे। हिंदू कोड बिल के अंतर्गत वुमेन को बेसिकली राइट्स देने की शुरुआत हुई, जहाँ स्त्रियों को right to divorce, right to acquisition of property की बात कर रहे हैं, तो ये भी एक बड़ा सिग्निफिकेंट पार्ट है। कुछ कुछ आलोचक नेहरू को ज़रूर से क्रिटिसाइज करते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेके, और काफ़ी लोगों का ये मानना है कि नेहरू जी यहाँ मात खा गए। आप देखिए कि नेहरू उस पीरियड में माइनॉरिटीज़ को अपीजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोच रहे थे, पर वो सोच रहे थे कि देश को थोड़ा स्टेबल कर रहे हैं तो फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड लाएंगे। तो जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती गई वैसे वैसे, खैर वो स्टेबिलिटी आ नहीं पाई, वो बात अलग है, उनके ऊपर आगे जरूर से चर्चा करेंगे। तो ये एक उनकी आलोचना का पॉइंट भी हो सकता है कि भाई देखिए क्या हुआ। But Nehru was a very hardcore secularist person. देखिए सेकुलरिज्म को संविधान में उन्होंने नहीं डाला था, सेकुलरिज्म को तो इंदिरा गांधी ने डाला 1976 के अंदर, पर नेहरू उसके बावजूद भी कह रहे थे कि भाई देखिए मैं चाहता हूं कि हम बिन सांप्रदायिक रहें, भारत के अंदर कोई भी व्यक्ति हो वो संप्रदाय की तरफ ना जाए और सबको साइंटिफिक एजुकेशन देने की कोशिश करे, जिसके थ्रू भारत के अंदर जो मल्टी रिलीजियस सोसाइटी उसको एक लाए। सेकुलरिज्म का मतलब ये है सर्वधर्म समभाव, स्टेट बेसिकली किसी के साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा, you have the right to follow whatever religion you want, ठीक है। प्रॉब्लम इसमें ये हो रहा था कि सेकुलरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से नेहरू जी ये आइडियोलॉजी को पब्लिक के अंदर डीप रूट नहीं कर पाए एजुकेशन के थ्रू। टेक्नो, उनका ये मानना था कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, अवेयरनेस आएगी, लोग अपनी धार्मिक जो रिजिडिटी है, बाइगेटरी है, वो छोड़ के चले जाएंगे। खैर इसी सब के कारण नेहरू जी की एक क्रिटिसिज्म भी हुई। इनफैक्ट नेहरू बड़े सिग्निफिकेंट व्यक्ति थे जिन्होंने कंजर्वेटिज्म को बहुत ही अपोज किया। उनका ये मानना था कि हमें आधुनिकता की तरफ लेके जाना चाहिए, हमें भारत को और पुश करना चाहिए। वुमेन के राइट्स को लेके बड़े चिंतित थे, इसके लिए मैंने आपको बताया कि हिंदू कोड बिल के ऊपर भी काम करते हैं। इनफैक्ट माइनॉरिटी को लिए इनके बड़े सिग्निफिकेंट अग्रीमेंट रहे हैं, जहां उन्होंने नेहरू लियाकत एग्रीमेंट किए थे पाकिस्तान के साथ सर, ठीक है ना, समझे। इसके ऊपर मैं आता हूं क्योंकि ये एग्रीमेंट भारत के अंदर रहने वाली जो मुस्लिम माइनॉरिटी है उनके राइट्स को सिक्योर करने के लिए किए गए थे। और लियाकत अली खान जो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर था उस पर इस 1950 में, उसको भी कहा गया था कि तुम जाके अपने देश के अंदर जो जो सिख है, जो हिंदू है, जो सिंधी माइनॉरिटी है, बाकी सारे उनकी ध्यान रखे, उनकी रक्षा करे। खैर पाकिस्तान तो नहीं कर पाया, पर भारत ने कर दिखाया। तो नेहरू के विजन थी, क्योंकि नेहरू का ये मानना था कि भाई देखो आप कोई भी हो सर, है ना, आप बहुमती से हो, लघुमती से हो, आप अल्टीमेटली भारतीय हो, हम हमारे देश में किसी के साथ धार्मिक रूप से कोई भी प्रकार का भेदभाव नहीं करेंगे। प्रॉब्लम नेहरू के साथ ओवरऑल पॉलिटिक्स में यही रहा कि नेहरू जी की जो लेगेसी है खास करके पॉलिटिकल वीकनेसेस के रूप में, हमें ये चीज़ पता चल रही थी कि वो मासेस को कन्विंस नहीं करा पा रहे थे और मासेस भी उनसे थोड़े थोड़े विपरीत हो गए। उसके बावजूद भी जैसे मैंने बताया कि राज्यों के फॉर्मेशन को लेके 53 में आंध्र प्रदेश में धमाल हुआ, इसी दौर में गुजरात में धमाल हुआ। जैसे फिफ्टी 1956 के अंदर फजल अली कमीशन ने यह कहा था कि गुजरात और महाराष्ट्र को बेसिकली अलग कर देना चाहिए या नहीं करना चाहिए, पर नेहरू उसके लेके विरोध में थे और उन्होंने कहा कि मैं नहीं करने दूंगा। फिर 1960 तक आते आते finally Nehru had to concede. तो कभी-कभी ये होता था कि उनका टच जो था वो लूज हो गया था। टच लूज होने का मतलब है कि he was not able to convince what he he had the vision for India sir, ठीक है। बट बेसिकली हुआ ये कि अल्टीमेटली जो लोग हैं उनसे थोड़े दूर चले जाते हैं, इंस्टीट्यूशंस जो बनाने चाहिए थे नहीं बना पाए, बहुत सारी पॉलिसीज उनकी फेल हो गई, जैसे लैंड रिफॉर्म्स की पॉलिसी फेल हो गई, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम फेल हो गया, सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग मॉडल और पीएसयू की जो सिस्टम थी उसमें भी हमको ये प्रॉब्लम मिलती है। प्रॉब्लम ये भी था कि पार्टी के अंदर भी प्रॉब्लम आ गई। अब देखिए कि कांग्रेस जो है, जो नेशनल मूवमेंट की कांग्रेस थी वो आज़ादी के बाद की कांग्रेस के अंदर चली हो गई सर, ठीक है। In fact he was also the president of party and he was also the prime minister for few years. तो उसको लेके भी नेहरू जी की एक आलोचना हुई कि भाई देखो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो रहा है इनके लेके सर, ठीक है, क्योंकि वो कांग्रेस के अध्यक्ष भी है और साथों साथ वी विल फाइंड कि देश भी चला रहे हैं, तो will he be able to do justice, क्या वो न्याय दे पाएंगे? तो ओवरऑल इनकी आलोचना थी, ऐसी नहीं थी कि नहीं हुआ करती थी, बट हमें ये देखना चाहिए कि इनकी ग्रेटर विजन में इंडिया में क्या कंट्रीब्यूशन हुआ। ये कंट्रीब्यूशन में नेहरू बेसिकली बड़े चिंतित समय के अंदर भारत के प्रधानमंत्री बने, क्योंकि उस पीरियड में पूरी दुनिया में डीकोलोनाइजेशन को पुश करना था, शांति रखनी थी, न्यूक्लियराइजेशन को रोकना था, कंट्री टू कंट्री रिलेशंस को इम्प्रूव करना था, और साथों साथ ये भी देखना था कि इंडिया एक पावरफुल नेशन के रूप में निकल के आए। इस दौर में नेहरू की पॉलिसी बेसिकली बड़ी सिग्निफिकेंट निकल के आई। एक थी चाइना के साथ उन्होंने किया था पंचशील, जो 1954 के अंदर थी, और दूसरी थी नॉन अलाइनमेंट जो 61-62 के अंदर लागू की गई। अब देखिए नेहरू पंचशील करते हैं चाइना के साथ, उसको काफी लोग क्रिटिसाइज करते हैं, पर देखिए ऑब्जेक्टिव क्या थे, म्यूचुअल नॉन इंटरफियरेंस या peaceful coexistence, mutual respect for each other's territorial integrity, या लिखा गया है कि equal and mutual benefit of relationship. ये पांचों के पांचों सिद्धांत जो 1954 में जाओ एन लाई और नेहरू ने किए थे, इन सिद्धांतों को क्या आज की विदेश नीति की पॉलिसी में लागू किया जा सकता है? क्या आज के ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर अगर हम लोग देखेंगे कि जहां प्रॉब्लम्स हो रही है, क्या उसमें लागू किया जा सकता है? तो ये सब के सब सिद्धांत ऐसे थे which can still be used and it can be used to resolve the global problems.
नेहरू की विदेश नीति वर्ल्ड पीस, डीकोलोनाइजेशन यानी कि कॉलोनीज को फ्रीडम के पॉइंट ऑफ व्यू से, न्यूक्लियर रेस से हटने के लिए, इकोनॉमिक टाइज बढ़ाने के लिए और सोवरेनिटी को मेंटेन करने की बात करती है। और इसके लिए नेहरू के जितने भी एक्शंस थे, आप देखिए 1950 के बाद, वो इंडिया को फोकस में रखते हुए इंडिया के आजू-बाजू के जो इमीडिएट सराउंडिंग्स थे उनको भी साथ में लेने की कोशिश की गई और साथों साथ ये भी कहा गया कि भाई देखिए हम ग्लोबल रोल भी मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। अपने नेबर्स को लेके उनकी चाइना के साथ बड़ी खराब परिस्थिति रही, जैसे 1960 54 में हमने चाइना के साथ पंचशील किया, पर पंचशील करने के बाद we will find कि हमने उन्नीस सौ बासठ में चाइना के हाथों मात खानी पड़ी। ये बहुत बड़ी आलोचना है नेहरू जी की और इनफैक्ट यहाँ नेहरू जी अपने जो विजन थे, अपनी जो फोकस थे, वहाँ से विपरीत चले गए। पर उसके सामने आप देखोगे पाकिस्तान के मुद्दे को लेके तो हमें ये पता चलता है कि Nehru ji, we will see कि पाकिस्तान के मुद्दों को लेके भी इनकी एक, एक प्रकार की क्रिटिसिज्म मिल रही है सर, ठीक है। जैसे कश्मीर का मुद्दा हो गया है, कश्मीर के मुद्दे को लेके हमें पता है कि नेहरू जी थे वो कश्मीर के मुद्दों को यूएन में लेके चले गए। पर आप समझने की कोशिश करिए कि 1948 में जब हम लोग बेसिकली कश्मीर के मुद्दे को यूएन में लेके गए तो भारत का डोमिनेंट स्टेटस हुआ करता था। At that time India Pakistan के साथ वॉर अफोर्ड नहीं कर सकता था। नेहरू जी को उस पीरियड के अंदर ये लग रहा था कि UN is a multilateral organisation, जहाँ एक से ज्यादा प्रकार की संस्थाएँ और लोग बैठे हुए हैं तो सब ऑब्जेक्टिवली डिसाइड करेंगे। चौथी कहानी हमें यह भी पता चल रही है कि माउंटबेटन जो उस पीरियड में तात्कालिक वाइसरॉय था भारत में, वो अलाउ नहीं करता कि हम पाकिस्तान के ऊपर एक ऑल आउट वॉर कर दे। तो नेहरू के विजन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, यूएन के अंदर बिलीफ के पॉइंट ऑफ व्यू से नेहरू जी उसको लेके गए। खैर इसका परिणाम उनको गलत मिला, वो बात हम जरूर से मानते हैं। वैसी ही कहानी आपको नेहरू लियाकत पैक्ट के रूप में भी आपको मिलती है। नेहरू लियाकत पैक्ट क्यों? क्योंकि we will find कि हमने तो लियाकत अली खान को कह दिया कि भाई आप हमारे देश के अंदर या हमारे देश में आपको जो भी मुस्लिम माइनॉरिटीज है उनकी सिक्योरिटी, उनकी रक्षा हम करेंगे, और हमने उनको इक्वल ट्रीटमेंट दिया, अफर्मेटिव एक्शन से लेके बाकी सारे प्रावधान। और हमें यह पता चल रहा है कि इसके कारण ही ये परिणाम था कि भारत को मुस्लिम कम्युनिटी से प्रेसिडेंट तक की लीडरशिप आपको मिलती है। पर नेहरू लियाकत पैक्ट का क्या परिणाम हमें देखने को मिला पाकिस्तान में, क्या मिला? नहीं मिला। तो यहाँ पे भी नेहरू जी, ये नेहरू जी के बाद वाली जो लेगेसी है पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से, यहाँ नेहरू का कोई फॉल्ट ऐसे तो नहीं देखते हैं। ऐसी ही कहानी आपको नेहरू नून एग्रीमेंट भी मिलती है। आपको पता होगा कि एक बेरूबारी यूनियन करके केस बना था।
ये जो बेरुबारी यूनियन का जो केस बना उसमें नेहरू जी यूनिलैटरली बेरुबारी यूनियन को वी विल सी कि पाकिस्तान को, ये ईस्ट पाकिस्तान को सीड करने की बात करते हैं। उसको लेके सुप्रीम कोर्ट की फटकार भी हुई और परिणाम हमें ये मिलता है कि फिर फाइनली कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने की बात की गई। वैसे ही 1961-62 में जब इंडस वाटर ट्रीटी हुई तो वहां पे भी एक हेल्दी क्रिटिसिज्म हमें देखने को मिलेगी, बट हमें ये देखना है कि भाई इंडस वाटर ट्रीटी उस पीरियड के अंदर वाटर शेयरिंग को लेके एक आइडियल ट्रीटी के रूप में कंसीडर की गई थी और एक रोल मॉडल के रूप में हमें ये कह सकते हैं कि भाई दो कंट्रीज के बीच में वाटर शेयरिंग का कॉन्फ्लिक्ट ना हो और एक अच्छा बढ़िया agreement under the aegis of World Bank हो सकता है तो कर सकते हैं सर, ठीक है। तो ये भी एक कहानी हम नेहरू जी के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर से समझने की कोशिश करेंगे। इनफैक्ट नेहरू जी नेपाल और भूटान को लेके बड़े प्रोमिनेंट रहे और नेपाल, भूटान और इसमें उस पीरियड में हम लोग सिक्किम भी लिख सकते हैं क्योंकि सिक्किम का भी मर्जर नहीं हुआ था। इन तीनों को बफर के रूप में इन्होंने यूज किया और कहा कि भाई देखो इन कंट्रीज के साथ हम लोग पीस ट्रीटीज कर देंगे so that will make sure कि इनके लोगों की आवागमन भारत के साथ हो, ये भारत के साथ फ्रेंडली रिलेशंस रखे और साथों साथ इनको जॉब्स, इकोनॉमी, गवर्नमेंट सर्विसेज सब में हम हेल्प कर सकते हैं, बट मेंटेन इनकी सोवरेंटी रखेंगे। खैर इसको लेके भी एक काफ़ी क्रिटिसिज्म और ये चीज़ मिली कि भाई देखिए ये बेसिकली चाइना सेंट्रिक पॉलिसीज में शायद फेल हो सकते थे, but somehow we will find कि नेपाल, भूटान और लेटर ऑन सिक्किम का तो भारत में मर्जर हो गया आज के दौर में भारत के अलाइज के रूप में, और वी विल फाइंड कि ग्रेटर इंडिया अगर बनाने की कोशिश भी करते हैं इनको ज्वाइन करके तो और इश्यूज फेस करने होते वो ना हुए सर। खैर तो नेहरू जी की पॉलिसीज में नेबर्स के साथ अच्छे रिलेशंस एस्टेब्लिश करना एक बहुत ज़रूरी थे। उनको ये पता था कि रिलेशंस विद नेबर फ्रेंडली हो, जितने फ्रेंडली रिलेशंस रखेंगे उतने ही उनको इन्फ्लुएंस करके अपनी फॉरेन पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करना है। फॉरेन पॉलिसी में ये है कि इंडिया का रोल कहाँ पे होना चाहिए और इंडिया का रोल खास करके कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से नेहरू जी को एक ये भी चिंता थी कि यार जहां जहां कोल्ड वॉर चल रहा है उसका थिएटर भारत में ना खुल जाए। नेहरू कोल्ड वॉर के बीच में रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं और कहा कि भाई देखो आप कोल्ड वॉर करना, हम तो नॉन अलाइनमेंट कर देंगे। नॉन अलाइनमेंट एक ऐसी पॉलिसी जहां कह रहे हैं कि we will not join USSR, neither we will join USA, but will take all the help from you. इसके लिए नेहरू अमेरिका भी विजिट करके आए 1950 के दौर में ही, और नेहरू उन्नीस सौ चौपन में, चौपन या पचपन के अंदर वो फिर ओवर पीरियड ऑफ टाइम जाते हैं सोवियत संघ, जहां क्रुश्चेव से भी मिलके आते हैं। दोनों कंट्रीज से उन्होंने टेक्नोलॉजी से लेके बाकी सारे वस्तुओं की मांग की और हमें सब कुछ मिला, क्योंकि हम तो नॉन अलाइंड थे। आज की विदेश नीति भी कुछ ऐसे ही चलती है दोस्तों, जहां वी विल फाइंड कि हम मल्टी अलाइनमेंट की बात करते हैं। उस पीरियड में नॉन अलाइनमेंट था क्योंकि दो ग्रुप बन गए थे। हम नहीं चाहते थे कि कोल्ड वॉर की लड़ाइयाँ भारत में आए, इंडिया, वियतनाम, कोरिया जैसे के रूप में वी विल फाइंड कि भारत के अंदर आग लगे और भारत का कुछ और बंटवारा हो जाए। तो we wanted to avoid war. Non alignment was a policy through which we were avoiding war at our forefront and we will also making sure that we are balancing relations with both the parties. हम दोनों का नुकसान भी ना हो, हम दोनों का फायदा भी करें और साथों के साथ हो वी विल ऑल्सो सी कि हमारा एक एडवांटेज हो। जैसे अमेरिका से हमने टेक्नोलॉजी मांगी थी उस पीरियड में और सोवियत संघ से भी हमने टेक्नोलॉजी मांगी। अमेरिका ने हमको खाना मतलब गेहूं भी दिया और सोवियत ने हमको वेपन्स भी दिए। हम नो डाउट सोवियत के प्रति थोड़े ढलाव में थे, उसका मतलब ये नहीं था कि हम अमेरिका के अगेंस्ट में थे। नॉन अलाइनमेंट एक ऐसी पॉलिसी थी जहां वी विल फाइंड कि जितने भी न्यूली डीकोलोनाइज कंट्रीज हो गए हो, जैसे 1950s में आपको एफ्रो एशियन कॉन्फ्रेंस मिलती है, कोलंबो कॉन्फ्रेंस मिलती है, बांडुंग के अंदर कॉन्फ्रेंस मिलती है। तो ये सब कुछ कॉन्फ्रेंस में नेहरू जी की अध्यक्षता में इंडिया का जो ग्लोबल विजन है वो निकल के आया। इनफैक्ट 1950 के दौर में सैकड़ों अफ्रीका के नेशंस को बेसिकली डीकोलोनाइज करवाने के पीछे इंडिया का एक डिप्लोमेटिक होल्ड भी रहा था। 1950 और 60 के दशक के अंदर जब अफ्रीका और दुनिया के बाकी सारे विस्तारों के अंदर कोल्ड वॉर की पॉलिटिक्स पीक के ऊपर गई, जैसे Korean war North and South Korea के बीच में लड़ाई हुई, तो उन्नीस सौ तिरपन में भारत की सेना आईपीकेएफ के रूप में गई थी, इंडियन पीस कीपिंग फोर्स, जो यूएनपीकेएफ का पार्ट थी। इन, इन यूएनपीकेएफ का मतलब है United Nation peace keeping force, blue colour की टोपी पहनते हैं, उनका साथ देके इनफैक्ट सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। 1956 में सुएज की क्राइसिस हुई, उसमें भी नेहरू जी ने असर्टिव रोल किया और दुनिया के अंदर कहा कि भाई देखो सुएज की लड़ाई को ख़त्म करना चाहिए, इंग्लैंड और इजिप्ट के बीच में जो संघर्ष हो रहा है उसमें इसराइल भी इन्वॉल्व था, उसको भी डील करने की कोशिश की गई। विल फाइंड कि कॉन्गो में सिविल वॉर हुआ 1961 के दशक में, तभी भी इंडियन पीस कीपिंग फोर्स जाती है। कहने की बात यह है कि इंडिया को वी विल सी कि जितने भी डीकोलोनाइज कंट्रीज है उनका साथ लेने की कोशिश करेंगी, वर्ल्ड पीस की ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करता है जो आज भी ज़रूरी है। इंडिया का जो रोल है वो ग्लोबल पीस के अंदर क्या है और वहाँ किस तरह से एक विश्व गुरु के रूप में उस पीरियड के अंदर निकल के आ रहा था, वो भी नेहरूवियन पॉलिसीज के कारण ही। आप देखिए नॉन अलाइनमेंट एक ऐसा मूवमेंट आया जिसमें over a period of time 120 से ज़्यादा कंट्रीज जुड़ जाते हैं। इसकी पहली मीटिंग बेलग्रेड के अंदर होती है, टीटो, नेहरू और सुकर्णो और नसीर और ये सब के सब लोग इकट्ठे होंगे एंड वी विल फाइंड कि इसमें क्वामे क्रुमा भी था। ये सब के सब इकट्ठे होके वी विल सी कि नॉन अलाइनमेंट को लागू करते हैं। ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के रूप में थी जिसके थ्रू एक मल्टीलेटरल बॉडी बनी, सेकंड लार्जेस्ट आफ्टर यूएन। ये नेहरू जी की विजन ही थी जो चाहती थी कि हम कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स से अलग हो जाए। तो ओवरऑल नेहरू की फॉरेन पॉलिसी के अंदर भी हमें बहुत सारी पॉजिटिव्स भी देखने को मिलती है और नेगेटिव्स भी देखने को मिलती है। अब देखिए कि कश्मीर के मुद्दों को हो गया, यूएन के मुद्दे को हो गया, काफ़ी क्रिटिसिज्म है, पर हमें ये देखना चाहिए कि ये किस दौर में हो रहा था। देखिए, आज के तारीख में एसी कमरों में बैठ के क्रिटिसिज्म करना बहुत ईजी है, बट हम ओवरऑल एक ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो भारत में संस्थाओं का निर्माण करना, डेमोक्रेटाइजेशन को पुश करना, वुमेन्स के राइट्स को लेके संघर्ष करना, हेल्थ एजुकेशन को लेके कार्य करना, साइंटिफिक थॉट और साइंटिफिक टेम्पर को पुश करना, साथों के साथ सेक्युलर स्टेट और मॉडल का निर्माण करना without using the word secularism, ये भी बड़ा प्रोमिनेंट पार्ट है। भारत के अंदर से ही भारत की विदेश नीति को इस तरह से गाइड करना कि भारत को तीसरे विश्व युद्ध में या कोल्ड वॉर के अंदर ना ढकेला जाए। आज कुछ उसी प्रकार की पॉलिसीज हमें आज की तारीख में भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉलो करते हुए देखने को मिलेगी। तो इस व्यक्ति के द्वारा, एक व्यक्ति के रूप में नेहरू को जब हम लोग ओवरऑल तराशेंगे और उनका असेसमेंट करेंगे तो हमें अपने आप को उनके जूते में डालने की आवश्यकता है। We need to put our self into the shoes of Jawaharlal Nehru. And इस दौर में हमें देखना चाहिए कि देश को कैसी कठोर परिस्थिति से निकाला गया है। नो डाउट चाइना के साथ युद्ध में कई बार हमारे विजन को लेके प्रॉब्लम हुई, but overall point of view से इंडिया का डिसइंटीग्रेशन ना होना, इंडिया में इकोनॉमी का वेलफेयर स्टेट का निर्माण करने की नींव रखना, एक फाउंडेशन रखना और डेमोक्रेटाइजेशन करने के पॉइंट ऑफ व्यू से नेहरू जी के योगदान को कोई नहीं भूल सकता है। भारत के प्रधानमंत्री के रूप में चाहते तो डिक्टेटोरियल सिस्टम को कन्वर्ट करके, है ना, आजीवन वी विल फाइंड की सिस्टम को चला सकते थे, पर वैसा कोई भी कार्य नहीं हुआ। और इसी का ही परिणाम था कि नेहरू जी के द्वारा बनाई गई एक लेगेसी के रूप में हमें आधुनिक भारत देखने को मिलता है। आधुनिक भारत के दृष्टिकोण के अंतर्गत इंस्टीट्यूशंस को बिल्टअप करना और इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस करना। वो चाहते थे कि भारत के कोने-कोने तक बिजली, एग्रीकल्चर, इरिगेशन के सिस्टम बने, इसके लिए बहुत डेवलपमेंट की उन्होंने नींव रखी और इसी के कारण आज के तारीख में हमें जो इतना विकसित भारत है वो देखने को मिला। 27 मई 1964 के दिन, 27 मई 1964 वो दिन था जहां उनको दिल का दौरा पड़ने से उनकी मृत्यु हो गई। बट नेहरू जी भले आज की तारीख में जीवित ना हो, पर उनके द्वारा किए गए कार्यों की सराहना और उनका योगदान को हम कभी भी नहीं भूल सकते हैं। आज़ादी के पहले और आज़ादी के बाद एक आज़ाद भारत के प्रधानमंत्री के रूप में और एक व्यक्ति विशेष के रूप में हम उनके योगदान को सराही और सदैवी रूप में हम लोग याद करेंगे। और इसी नोट के साथ हम ये सेशन को यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। आपको ये सेशन कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताना, क्योंकि हमने काफ़ी डेढ़ घंटे से ज़्यादा नेहरू जी के ऊपर डिस्कशन किया है। आज नेहरू जी के ऊपर हमने क्विज़ भी रखा है। ये क्विज़ शाम को आठ बजे है। It's a free quiz for all of you. Description box में इसकी लिंक अवेलेबल है, ज़रूर से क्विज़ के अंदर अटेंड करिएगा। मैं आपको एक और पर्सनालिटी के साथ वापस मिलूंगा। तब तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। जय हिंद। Thank you very much.